Welcome to YouTube channels. आज के इस क्लास में हम सीखेंगे MS paints. Microsoft paints का यूज क्या होता है ये हम सीखने वाले हैं और ये सारा कोर्सेज हम एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का टॉपिक्स। तो या तो आप अपने प्रोग्राम्स को ऑल प्रोग्राम से जाके खोल सकते हो या फिर आप Windows plus R button press करें। विंडोज़ के साथ आर बटन प्रेस करना है कीबोर्ड से और आपने टाइप करना है M S P A I N T, M S paints, और आपने ओके करना है या एंटर प्रेस कर देना, तो आपका प्रोग्राम कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। या फिर सेकंड, आप ऑल ऐप्स पे क्लिक करें, स्टार्ट बटन पे क्लिक करके ऑल ऐप्स पे क्लिक करें और उसके बाद आपने स्क्रॉल को डाउन करना। अगर आपकी विंडोज सेवन है तो उसमें ऑल प्रोग्राम्स के अंदर आपको मिल जाएगा, और अगर आपकी विंडोज टेन है या इलेवन है तो आपने स्क्रॉल डाउन करना है और आपने विंडोज एस सीरीज पे आ जाना है और उसके नीचे पेंट्स प्रोग्राम आपको मिल जाएगा। तो सबसे जो इजी स्टेप मैंने आपको बताया है वो या तो आप सर्च बॉक्स में आप लिख सकते हो या फिर आप टाइप कर सकते हो यहाँ पे Windows plus R button, Windows के साथ आर बटन प्रेस करके टाइप कर सकते हो आप ms paint. तो यहाँ पे ms paint टाइप करना है और आपने एंटर कर देना या ओके कर देना है, तो यहाँ से आपका प्रोग्राम ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपका जो पेज है यहाँ से ये क्लोज है, तो इसको आप फुल स्क्रीन पे खोलने के लिए यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट नजर आ रहे हैं, इन पे आपने एरो बनाना है, माउस कर्सर ले जाना है। अगर आप इसको दाएँ से बाएँ करते हो या ऊपर से नीचे करते हो, या बेस्ट ऑप्शन है आप कॉर्नर पे जाइए, एरो बनाइए और उसको बिल्कुल कोने में ले जा करके लास्ट तक ले जा करके छोड़ दीजिए। इससे आपका कंप्लीट जो पेज है वो ओपन हो जाएगा, फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। और नीचे जो नजर आता है दाएँ से बाएँ करने के लिए इसको बोलते हैं स्क्रॉल बार, बट इसकी एक पोजीशन होती है जो फुल डिटेल्स में अगर आप इसको बोलोगे तो वो होता है हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल मतलब दाएँ से बाएँ, तो ये रहेगा horizontal scroll bar. Top to bottom scroll bar इसको बोलेंगे वर्टिकल। वर्टिकल पोजीशन है ना, ऊपर से नीचे, तो ये रहेगा वर्टिकल स्क्रॉल बार, तो ऊपर से नीचे वर्टिकल स्क्रॉल बार, तो ये हमारा वर्टिकल स्क्रॉल बार रहेगा। और ये दाएँ से बाएँ है तो ये रहेगा हमारा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार, ठीक है। अब ये रहता है टॉप में रूलर्स, लेफ्ट में और टॉप में रूलर आपको नजर आ रहा है, तो रूलर की पोजीशन ऊपर है हॉरिजॉन्टल, तो रहेगा हॉरिजॉन्टल रूलर्स। और लेफ्ट से राइट में अगर टॉप टू बॉटम देखो, लेफ्ट में देख रहे हो आप यहाँ पे, तो ये क्या है, ये हमारा रूलर है, इसको बोलेंगे वर्टिकल पोजीशन। तो वर्टिकल में है तो वर्टिकल रूलर, और लेफ्ट से राइट दाएँ से बाएँ है तो हॉरिजॉन्टल रूलर्स, ठीक है। तो ये स्क्रॉल बार हो गए, horizontal scroll bar and vertical scroll bar, horizontal ruler and vertical rulers.
अब यहाँ पे जो नीचे आपको नजर आ रहा है ये आपका स्टेटस बार होता है, ये आपका ms paint आपके प्रोग्राम्स का स्टेटस बार होता है जिसपे आपके पेज का साइज बता रहा है। I N मतलब इंच, 13.97 इंच की विड्थ है और 6.03 इंच की जो है टॉप टू बॉटम्स हाइट है। तो ये पेज की सेटिंग साथ साथ शो बता देता है कि करा देता है कि कितना साइज है हमारे जो पेज का। यहाँ पे नीचे आप देखोगे कि माइनस करना, आप इसको माइनस कर सकते हो साइज को, अगर आप इसको प्लस करते हो तो इसके साइज को प्लस भी कर सकते हो। तो माइनस करना आप माइनस कीजिए, और अगर आप प्लस करना चाहते हो तो यहाँ से आप उसको प्लस कर सकते हो। ये है क्विक एक्सेस टूल बार हमारा। क्विक एक्सेस टूल बार में क्या होता है, देखो अगर आप इस पर क्लिक करते हो, ये साइड में जो एरो नजर आता है इस पर क्लिक करते हो, तो अगर आप करते हो शो अबव the ribbons, तो इस रिबन्स के अब वो ऊपर चला जाएगा, टाइटल बार पे आ जाएगा बिल्कुल ऊपर। और अब इसी पे वापस क्लिक करके show below the ribbons, ribbons के नीचे आ जाएगा। अब रिबन्स क्या होते हैं, देखो ये जितने भी हमारे टैब लगे हुए हैं यहाँ पे, इन सबको हम रिबन्स बोलते हैं, ठीक है। फाइल है, होम है, व्यू है, इनको हम टैब बोलेंगे, T A B tab, home tab, view tab और फाइल टैब। तो ये हमारे टैब होते हैं। ये सब हमारी कमांड्स होती हैं, इनको हम कमांड बोलते हैं, ये सब हमारी कमांड्स होती हैं। और इनके नीचे जैसे ये है क्लिपबोर्ड, ये जो क्लिपबोर्ड है ये ग्रुप होता है, इस ग्रुप्स में ये सारी कमांड है, इमेज ग्रुप्स, टूल्स ग्रुप्स और शेप्स ग्रुप्स, ऐसे ही कलर ग्रुप। तो इनको एक ग्रुप में बांटा गया है, तो यहाँ से इस ग्रुप की ये कमांड्स, टूल्स की ये कमांड्स, इमेज ग्रुप की ये कमांड्स और क्लिपबोर्ड की ये कमांड्स, तो ये सभी टैबों में आपको मिल जाते हैं। तो आपने यहाँ से इसको बोलना है कि ये ग्रुप है और इस ग्रुप्स की ये कमांड है, इमेज ग्रुप के अंदर की ये कमांड्स हैं। इसी तरीके से होम व्यू जो होते हैं वो हमारे टैब्स होते हैं। और फाइल में अगर आप जाते हो, अगर एक लिफ्टेड में खुलती है तो आप उसको मेनू बोल सकते हो, बट यहाँ से ये टैब्स रहेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो, ये जो लिफ्ट है क्विक एक्सेस टूल बार की अगर आप देख रहे हो तो इस पे अंदर जाते हो तो यहाँ पे कुछ कमांड्स आपको मिल जाते हैं। क्विकली कोई वर्क आप करते हो तो आपको किसी टैब में जाकर के किसी कमांड को यूज करना होता है तो आप क्विक एक्सेस टूल बार में इसको ऐड कर लेते हो। कुछ तो इसमें ऑलरेडी होती हैं, जैसे न्यू पेज है, चलिए मैं इनको क्लिक कर करके हटाता हूँ। आप देखिए जैसे जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ यहाँ से कमांड हमारी हटती चली जाएंगी। यहाँ से ये अंडू की है, यहाँ से ये रीडो की है। राइट साइड क्लिक करके और रिमूव करोगे तो रिमूव हो जाती है, राइट साइड क्लिक करके रिमूव कर दोगे तो वो कहाँ से आई थी। देखिए अगर आप यहाँ पे क्लिक करके मुझे न्यू पेज लेने के लिए कमांड डालनी है, मुझे ओपन की डालनी है, मैंने सेव की डालनी है, या फिर मुझे अंडू की डालनी है और रीडो की डालनी है, तो ये सभी कमांड इसमें आ गई। लेकिन इससे ज़्यादा कमांड इसमें है नहीं, इससे ज़्यादा इसमें कमांड है नहीं। तो इनमें से अगर आपको कोई कमांड यूज करनी है या व्यू टैब में से आपको कोई कमांड यूज करनी है तो राइट साइड क्लिक करना है माउस से, और क्लिक करना है add to quick access tool bar पे। जैसे ही क्लिक करोगे वो यहाँ पे आ जाएगी। तो ये जो कमांड आप राइट साइड क्लिक करके यहाँ से लगाते हो ना, तो इसके अंदर वो दिखेगी नहीं, यहाँ से आप उसको हटा नहीं सकते। तो उसके लिए उसी कमांड पे राइट साइड क्लिक करना है और remove from quick access tool bar पे क्लिक करके उसको आपने हटा लेना है। तो यहाँ से लगाओ राइट साइड क्लिक करके, तो राइट साइड क्लिक से हटा सकते हो। इनको भी आप राइट साइड क्लिक से हटा सकते हो, पर बाकी आप यहाँ से इनको डायरेक्ट और हाइड कर सकते हो, तो यहाँ से इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। सेकंड समझिएगा, अगर मैं इनमें से कोई भी, अगर आप कोई भी इनमें से आप कमांड्स लेते हो, सपोज कीजिए मैंने यहाँ से ये टूल्स ले लिया, एक टूल्स के अंदर से मैंने पेंसिल ले लिया और आप फर्स्ट कलर यूज करोगे, कोई भी कलर आपने ले लिया और आप जैसे ही क्लिक करोगे तो वहां पे वो ड्राइंग करेगा, उसी कलर में वो चलेगा। यहाँ पे साइज है, लाइनिंग का साइज आप ले सकते हो, तो कोई भी साइज आप इसका लाइनिंग का यहाँ से ले सकते हो, लेकिन इससे भी ज्यादा आप बढ़ा सकते हो, सबसे कम या सबसे ज्यादा। इससे ज्यादा बढ़ाने के लिए क्या करना है, आप अपने कीबोर्ड से, आपने अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ और प्लस बटन दबाना है। नंबर की में प्लस बटन मिलेगा, पहले कंट्रोल प्रेस रखना है कंटिन्यू, और फिर प्लस बटन आपने प्रेस रखना है, या आप एक एक करके कई स्टेपों में उसको प्रेस कर सकते हैं, लेकिन कुछ देर के लिए आप उसको दबाए रखें। अब देखिएगा आपकी पेंसिल का साइज बढ़ गया। अगर मैं कंट्रोल प्लस कुछ देर और दबाए रखूं तो फिर देखते हैं हम, तो इसका साइज और ज्यादा बढ़ जाएगा। और ऐसे ही कंट्रोल के साथ माइनस बटन, पहले कंट्रोल शॉर्ट की हमेशा पहले प्रेस करनी होती है और उसको कंटिन्यू दबाए रखना है, और अब माइनस बटन मैं दबा के रखता हूँ कुछ देर के लिए, तो जितनी देर आप दबाए रखोगे उतना ही वो छोटा होता चला जाएगा। लेकिन डायरेक्ट अगर आप ये चाहते हो कि यहाँ से मुझे छोटा करना है साइज तो यहाँ से ले, और मैं चाहता हूँ बड़ा करना है तो यहाँ से ले, वरना कंट्रोल प्लस से आप इसका साइज इंक्रीज कर सकते हो और कंट्रोल माइनस से डिक्रीज कर सकते हो, घटा सकते हो। अब अगर मुझे इसको हटाना है, इरेज करना है, तो आप इसको इरेज कीजिए। तो इरेजर का यूज करें, क्लिक करें, दबाए रखें और आप उसको इरेज करें। लेकिन इरेजर का साइज भी बढ़ा सकते हो। ये जो साइज है वो सिर्फ लाइनिंग का ही नहीं है, ये हर एक टूल्स का साइज है आपका, हर एक शेप्स का साइज है आपका। तो कंट्रोल के साथ में प्लस बटन दबाऊं तो ये बढ़ गया, देखो इससे ज्यादा नहीं बढ़ रहा है, एक फिक्स साइज हो गया। तो कंट्रोल प्लस से आप इसका साइज बढ़ा सकते हो और कंट्रोल माइनस से आप इसका साइज कम कर सकते हो। तो कंट्रोल प्लस से साइज बढ़ाना है या कंट्रोल माइनस से साइज को कम करना है, तो आप यहाँ से करें। और नेक्स्ट हम ले लेते हैं, सपोज कीजिए मैंने यहाँ से बुर्श ले ली, तो मैं यहाँ से एक बुर्श ले लेता हूँ। तो कोई भी आप ड्राइंग करके आप उसमें बुर्श करना चाहते हैं, कोई भी कलर आप चूज कर सकते हैं, इसमें से कोई भी कलर चूज कर सकते हो आप। बुर्श का साइज भी आप बढ़ा सकते हो, यहाँ से बढ़ा लो, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं हो रहा तो अब देखना बुर्श का साइज आपको नजर आएगा। कंट्रोल के साथ मैं प्लस बटन करता हूँ, देखिए साइज बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो बुर्श का साइज आप बढ़ा सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट बुर्श है, इन सबके नेम है यहाँ पे, साथ साथ में कर्सर शो कराता रहेगा। कंट्रोल प्लस के साथ में देखिएगा इसका ये इस तरीके से आएगा। तो मैं कोई भी यहाँ से इसका साइज आप बड़ा कर ले, छोटा कर ले। अब ये वाली ले ली, ये बैकस्लैश टाइप में रहेगी हमारी, इधर से ये एयर बुर्श मतलब स्प्रे पेंट्स के जैसे वर्क करेगी, कंट्रोल प्लस से साइज बढ़ाएं। ये हर तरह के आपको इसमें बुर्श मिल जाते हैं। तो आप कोई भी ड्राइंग करके अगर आप उसमें कलर फिल करना चाहते हो बुर्श के साथ में, तो आप यहाँ से ले सकते हैं। अब अगर मैं इस मैटर को, ये जो ड्राइंग की है, मैं इसको अगर डिलीट करना चाहता हूँ, इरेजर से तो काफ़ी लंबा समय लग जाएगा, तो यहाँ से सेलेक्ट पे क्लिक कीजिए और इधर से जितना एरिया क्लिक रखना है, दबाए रखना है आपने क्लिक बटन को, और यहाँ तक जितना ले लिया आप पूरे पेज को भी कर सकते हो। डिलीट बटन दबा देना है, डिलीट बटन कीबोर्ड से डिलीट बटन प्रेस कर देना है आपने। आप नीचे से ऊपर सेलेक्ट करो, ऊपर से नीचे आओ, दाएँ बाएँ कहीं से भी मैटर को आप सेलेक्ट कीजिएगा। इतना मैटर मैंने सेलेक्ट कर दिया और आपने उसको डिलीट कर देना। अगर आप इसको यहाँ से डिलीट ना करके सेलेक्ट के अंदर से ही आप जाओगे तो यहाँ पे डिलीट लिखा मिलेगा आपको, तो डिलीट सिलेक्शन सेलेक्ट किया गया डिलीट हो जाएगा, तो आप उसको डिलीट भी कर सकते हो। तो नेक्स्ट ले लेते हैं हम अगले जो टूल्स है हमारा, वो है यहाँ से कलर पिकर। देखिए अगर मेरे पास एक से ज़्यादा शेप्स हैं, एग्जाम्पल के लिए मैंने कुछ शेप्स बना लिए और सब में मैंने अलग अलग कलर डाला, इसका सही यूज मैं अभी बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट कलर मैंने ले लिया, यहाँ से मैंने येलो डाल दिया, उसके बाद मैंने यहाँ से कलर फिल कर लिए कुछ, यहाँ से मैंने डार्क ब्लू ले लिया। अब सपोज कीजिए मेरे पास में कुछ कलर आ गए और मैं कलर पिकर का यूज करता हूँ। देखो कलर पिकर का क्या यूज होता है, जैसे ही मैं किसी भी कलर पे क्लिक करूंगा तो उस कलर को वो उठा लेगा, उसको सिलेक्ट कर लेगा। यहाँ पे देखना फर्स्ट कलर पे, ये देखो कलर को पिक कर लिया है, उठा लिया है। और अब मैं उस कलर को कहीं भी डाल सकता हूँ, चाहे मैं उसको बुरुश के द्वारा यूज करूँ, चाहे मैं उसको पेंसिल के द्वारा यूज करूँ। तो कलर पिकर क्या करता है, आप जहां से भी अपनी इमेज में से कलर उठाना चाहते हो, कोई आपको कलर सेम मैचिंग में नहीं मिल रहा है तो आप वहां से उसको उठा सकते हो। तो कलर पिकर का यूज किया जा सकता है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा यहाँ से मैग्नीफायर। देखो मैग्नीफायर का क्या यूज होता है, किसी भी एरिया को अगर आप जूम करके वर्क करना चाहते हो तो मैग्नीफायर का यूज कर सकते हो। जैसे मैं इधर आ गया, मैं जहां जहां इस पर क्लिक कर रहा हूँ वहां से वो एरिया जूम हो रहा है। और नीचे आप देखो यहाँ से 400 का हमारा जो है साइज हो गया है पेज का। आप जूम लेवल को बढ़ा सकते हो, घटाना चाहते हो तो जूम लेवल को घटा भी सकते हो। तो ऐसे में आप अपने पेज को कम और ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ से अगर आपने उसको जूम करना है तो आप यहाँ से जूम लेवल को कम और ज़्यादा कर सकते हो। अब मुझे नॉर्मल करना है, या तो मैं जूम पे ही क्लिक करके यहाँ पे राइट साइड क्लिक करूंगा माउस से तो घटता चला जाएगा, नहीं तो आप यहाँ पे माइनस करके आप 100 का साइज कर सकते हो। तो बिल्कुल सेम वही चीज़ है। नेक्स्ट आता है हमारा इसमें फिल कलर, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले किया है, फिल विद कलर बॉक्स। यहाँ से आप लें और कोई भी फर्स्ट वाले पे क्लिक करके कोई भी कलर आप इनके अंदर फिल कर सकते हो, दोबारा भी फिल कर सकते हो। तो फिल विद कलर बॉक्स है, आप कहीं पे भी फिल कर सकते हो। जैसे मैंने पूरे पेज पे कर दिया, वो आप कहोगे कि ये बाई मिस्टेक हुआ, गलती से हो गया, इसको वापस हटाना हो क्या करें, तो हमारे पास दो यहाँ पे कमांड मिलते हैं। एक तो होता है अंडू।
और उसके आगे आप देख रहे हैं रीडो, ये रीडो इधर भी हो सकता है, जरूरी नहीं है। तो अंडू का मीनिंग क्या होता है, अंडू लास्ट एक्शन, जो भी अभी हमने करंट टाइम में जो वर्क किया है ना, एक्शन लिया, जो भी हमने काम किया है, उसको अंडू कर देता है, उसको हटा देता है। ये देखिएगा एक एक करके, और अंडू जब तक चलता है जब से आपने अपनी फाइल को ओपन किया है और उसके बाद आपने काम करना शुरू किया है, तो वो उसको अंडू अंडू करके वापस कर सकता है। और रीडो क्या करता है, जो आपने अंडू से किया है ना, रीडो उसको रिपीट कर देता है, वापस उसको लगा देता है। चाहे अंडू ने हटाया था, सपोज करो मैंने सेलेक्ट करके मैटर को डिलीट कर दिया, डिलीट बटन दबा दिया, आप चाहते हो कि गलती से हो गया तो आप उसको अंडू कर दो तो वापस आ गया, लेकिन आपको नहीं रीडो वापस करो हटाओ, तो वापस उसने अंडू के काम को रिपीट किया। अंडू ने तो क्या किया था, लगा था, इसने वापस फिर हटा दिया। तो मतलब रीडो जो करता है वो अंडू के द्वारा किए गए काम को वापस कर देता है, रिपीट कर देता है। और अंडू हमारे द्वारा जो भी अभी हम काम कर रहे हैं, हम कर रहे हैं या इसमें कोई भी हम वर्क अप्लाई कर रहे हैं, तो उन सबको वो अंडू करता चला जाता है, वापस करता चला जाता है, उनको हटाता चला जाता है। तो अंडू और रीडो का हमारा ये यूज होता है। तो ये दोनों कमांड जो basically quick access tool bar में ही आपको मिलेंगी, इसी के अंदर से आप उसको लगाओ और हटा सकते हो। चलिए नेक्स्ट हम ले लेते हैं इनकी शॉर्ट की। आपको साथ साथ जैसे ही कर्सर लेके जाओगे इनकी शॉर्ट की आपको दिखती रहेंगी। कंट्रोल प्लस जेड अंडू है, कंट्रोल प्लस वाई जो है वो आपकी रीडो है। ऐसे ही हर एक की जिस पे होती है शॉर्ट की वो दिख जाएगी। जरूरी नहीं अगर किसी टूल्स की शॉर्ट की नहीं है तो वो आप यूज नहीं कर सकते, जो है उसी को आप यूज कर सकते हो। ये जो आपकी कमांड है अंडू रीडो, ये बेसिकली सभी कंप्यूटर्स के अंदर आपको, सभी प्रोग्राम्स के अंदर आपको मिलेगी और सेम वर्क करेगी, चाहे वो नोटपैड है, चाहे वो वर्डपैड है आपका, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर paint है, फोटोशॉप है, पेज मेकर एक्सेट्रा, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, उन सब में ये सेम। कहने का मतलब ये है मेरा कि ये कि सेम शॉर्ट की में रहती हैं, ये सेम वर्क करती हैं। तो चलिए नेक्स्ट ले लेते हैं। आपकी जो कमांड है नेक्स्ट वाली है वो जूम हो गया है टेक्स्ट बॉक्स। देखिए मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं एक एरिया क्रिएट करूंगा तो ऊपर जा करके एक अलग से एक टैब आपका ओपन हो जाएगा। अब देखिए मैं बनाता हूँ यहाँ से इतना सा एरिया टेक्स्ट के लिए, तो मैंने जैसे टेक्स्ट के लिए एक एरिया बनाया तो ऊपर जाकर के एक अपना टेक्स्ट का टैब जो है वो ओपन हो जाता है। टेक्स्ट का टैब ओपन हो जाएगा हमारा यहाँ पे। अब इसके अंदर देखो एक तो फॉन्ट्स और एक बैकग्राउंड, ये अलग से दो ग्रुप हमें मिल गए हैं। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ और कोई मैटर टाइप करता हूँ, ये जो फर्स्ट कलर आपका होता है ना उसी कलर में टाइप करेगा। सपोज कीजिए मैंने GSS लिखा, देखिए कीबोर्ड से कैप्स लॉक ऑन आप कर लेते हो तो कैपिटल लिखेगा, और कैप्स लॉक ऑफ कर देते हो, वापस कैप्स लॉक पे क्लिक करते ही ऑफ हो जाएगी, तो क्या करेगा वो स्मॉल में लिखेगा। ये देखो स्मॉल में लिख रहा ना, बैक स्पेस से आप उसको काट सकते हो, कीबोर्ड में बैक स्पेस बटन से आप उसको बैक कर सकते हो। अब अगर मैं चाहता हूं कि मुझे रेड कलर में लिखना है, आप इस बॉक्स के अंदर ही रहे, इस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर रहे, अगर आप बाहर क्लिक कर देते हो तो यहीं पे ऐड हो जाएगा।
ये देखिए मैंने ये यहाँ से टाइप कर दिया। अगर मैं चाहता हूँ कि मैंने ग्रीन में लिखना है तो यहाँ से यहाँ से आप इसको टाइप कर सकते हो। अगर आपको ये लगता है कि मैंने सारे मैटर को एक ही कलर में करना तो आपने क्या करना होगा, इसके आगे क्लिक करो और इसके ऊपर से कर्सर लेके आओ, इससे सारा मैटर सेलेक्ट हो जाएगा। Control plus A select all भी आप कर सकते थे। जिसमें आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने ये जो सारा मैटर सेलेक्ट किया है, इसमें जो फर्स्ट कलर है, जैसे मैंने रेड लेना है या फिर मैंने यहाँ से ले लेना है ग्रीन, या फिर अलग तरीके से ब्लू लेना है, लाइट कलर लेना है, लाइट डार्क लेना है, जैसा भी आपको कलर लेना है, जितना सेलेक्ट होगा आपको कहेगी इस पे डिफरेंट करना है, इतने को सेलेक्ट करके ये डाल दिया, इसको सेलेक्ट करके मैंने ये डाल दिया, तो जितना मैटर सेलेक्ट होगा उतने पे आप डाल सकते हो। करंट टाइम आप इसके अंदर हो, इसीलिए अगर आप बाहर क्लिक करोगे तो ये टेक्स्ट ड्राइंग में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर आप इस पे नहीं लिख सकते हो, अलग से टेक्स्ट बॉक्स बना करके आपने टाइप करना होगा। अब दूसरा रीजन समझ लेते हैं। मैटर को सिलेक्ट कर लिया, B bold I italic U underline. देखो कर्सर आपको बताता है बी से बोल्ड, आई से इटैलिक, you से अंडरलाइन। तो आप इसको बोल्ड कर सकते हो, इटैलिक कर सकते हो और अंडरलाइन कर सकते हो। और अगर मैं इसको चाहता हूं हटाना तो मैं इसको यहाँ पे वापस क्लिक करूंगा तो वो सारे जो इसके स्टाइल है वो हट जाते हैं, इनको स्टाइल बोला जाता है, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन। और यहाँ से आप डाल सकते हो स्ट्राइक थ्रू आउट, ये एक लाइनिंग बीच में से ड्रा कर देगा, बना देगा, तो ये भी एक स्टाइल है। इसको फोन्ट्स, इसको बोलते हैं फोन्ट्स का साइज। ये फोन्ट्स का साइज है, मतलब टेक्स्ट का साइज। देखो 72 करना है, कम करना है, आप, आप, आपको 72 तक ही है इसके अंदर, तो आप यहाँ जाइए, बैक स्पेस कीजिए और अपनी मर्जी से डालिए। आपको कहेगी 100 करना है, एंटर कर देना। फिर देखो काफी बड़ा हो गया, मैटर नीचे चला गया। या तो आप इस टेक्स्ट बॉक्स को बड़ा करो, देखो बीच में से मैंने कर्सर बनाया, नीचे किया, कर्सर इन पॉइंटों पे बनाना है आपने, या दाएं बाएं से आपने एडजस्ट कर लिया। ध्यान रहे अगर आपका बाहर क्लिक हो गया तो ये ड्राइंग यहीं सेट हो जाएगी, इस चीज का आपने ध्यान रखना। तो अच्छे से सिलेक्ट करें और जब तक काम करना है इसके अंदर ही आपने एडजस्ट करना। और यहाँ पे इस लाइनिंग पे देखो एरो बन गया चारों तरफ से, इसको जब तक आप ले जाओ, कहीं भी मूव करो, जब तक आप इसमें सेटिंग कर सकते हो, एडिटिंग कर सकते हो, जब तक आप इस टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हो। अभी मैं बताने वाला हूँ और भी इसका यूज। तो अभी मैंने मैटर को कर लिया सेलेक्ट फिलहाल के लिए। यहाँ पे जाता हूँ, मुझे ऐसा फॉन्ट चाहिए तो इसको फॉन्ट बोलते हैं। आप देखोगे कि कुछ स्टाइल में लिखा जा रहा है, देखो ये स्टाइल नहीं होता, ये फॉन्ट होता है। बोलने के लिए हम लैंग्वेज यूज कर सकते हैं कि डिजाइन में लिखा गया है, तो ये हमारे फॉन्ट्स होते हैं। तो आपको जो भी अच्छा लगे इसमें से कोई भी आप फॉन्ट ले सकते हो। हिंदी फॉन्ट्स भी होते हैं हमारे, जिसमें से आप फॉन्ट सेलेक्ट करके हिंदी में टाइप कर सकते हो। इसी तरीके से और लैंग्वेज भी होती हैं, उन सबका भी आप यहाँ पे ले सकते हो। तो चलिए मैंने एक फॉन्ट्स ले लिया, जैसे ये फॉन्ट्स आपने ले लिया यहाँ से, तो आप उस पर क्लिक करोगे तो वैसे ही वो ऐड हो जाएगा।
तो bold, italic, underline and strike throughout styles, then of size and is fonts, तो इसको फॉन्ट्स बोलेंगे। अब देखिए आपने मैटर टाइप किया है, ठीक है, मैं इसको थोड़ा नीचे लेके आता हूँ। और अब देखिए ये बाहर क्लिक हो गया मेरा। अब इसमें क्या होगा, ये यहीं पे ऐड होगा। अब मैं इसको एडिट नहीं कर सकता, अगर मैं अंडू करूंगा तो ये चला जाएगा। अगर मैं इसको सिलेक्शन दे करके और उठाऊंगा तो फिर पूरी ड्राइंग हमारी उठेगी। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मैंने इसको फिर से बनाना होगा। तो मैंने एक अलग से बना लिया है। अब मैं देखो मैटर टाइप कर रहा हूँ, तो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से, जैसे मैंने कुछ टेक्स्ट टाइप कर लिया, मेरी जो ड्राइंग है वो पीछे नजर आ रही है। मैं इसको ऐसे मूव कर रहा था तो बाहर क्लिक होने से वो वहीं ऐड हो गया, जैसे मैंने आपको बताया था। तो चलिए आप चाहो तो उसको डिलीट करके वापस टाइप कर लीजिए, जैसे हमने फिर से लिखा है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, हम इसको इसके आगे भी लगा सकते हैं, इसका जो साइज है कम करके हम एडजस्ट करके यहाँ से और इसके आगे ले जा सकते हैं। चलिए तो अभी हम यहाँ पे हैं और बैकग्राउंड आप देख रहे हो कि इसके पीछे ड्राइंग नजर आ रही है, तो वो ट्रांसपेरेंट कमांड की वजह से कि हमारा जो मैटर है वो ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड रहेगा। अगर मैं ऑप्टिव कर देता हूं तो बैकग्राउंड पेज पे हमारा टेक्स्ट जो है टाइप करेगा बैकग्राउंड पेज पे, तो इससे हमारी ड्राइंग नजर नहीं आएगी। अगर मैं फोरग्राउंड लिखना चाहता हूं तो ये रहेगा हमारा ट्रांसपेरेंट, इसे ट्रांसपेरेंट से बैकग्राउंड हमारा ट्रांसपेरेंट रहेगा, नजर आता रहेगा। और ट्रांसपेरेंट में बैकग्राउंड वो नजर आ रहा है जो आपका कलर है पेज का और ड्राइंग का। अगर ये सेकंड जो कलर होता है ना, ये आपका क्या होता है, ये आपका बैकग्राउंड कलर होता है। ये जो सेकंड कलर होता है ये आपका बैकग्राउंड कलर होता है आपके पेज का। तो मैंने क्या किया, मैंने इसको ट्रांसपेरेंट रख लेना है यहाँ से, और आपका जो भी पेज है आप वो रख सकते हो कलर। तो इस तरीके से आप टाइप करोगे, मैटर को कहीं भी रखना है, आपने उसका कलर बदलना है, साइज बदलना है, वो सब आप यहाँ से कर सकते हो। अब दूसरी बात ये है कि आप सेलेक्ट करके ही कलर बदलते हो, साइज बदलते हो, स्टाइल बदलते हो, फॉन्ट बदलते हो। अगर आप बगैर सेलेक्ट किए कोई भी फॉन्ट चूज कर लेते हो, कोई भी स्टाइल डालते हो, कितना भी साइज आप ले लेते हो, कोई भी आप कलर ले लेते हो, तो वो आगे लिखने वाले पे आएगा। याद रहे, अगर आप कोई भी मैटर टाइप करके फिर उसको सिलेक्ट करके अप्लाई करते हो स्टाइल, तो सिर्फ सिलेक्ट पे आएगा, और अगर आप बगैर सिलेक्ट किए करते हो तो आगे लिखने वाले पे आएगा। तो चलिए ये तो था टेक्स्ट के लिए। तो अभी मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ तो ये हमारी ड्राइंग यहाँ पे ऐड हो जाती है। ओके, अब नेक्स्ट कमांड हम ले लेते हैं, तो ये टूल्स ग्रुप हमारा कंप्लीट हो जाता है, बुर्स कंप्लीट ये हम यूज कर चुके हैं। अब नेक्स्ट पे हम आ जाते हैं शेप्स, कोई भी शेप्स लेने के लिए। चलिए मैं पहले इसको सारे को क्लियर कर देता हूँ। यहाँ से आपने जाना है, सेलेक्ट कर लेना है और डिलीट कर देना है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ से कोई भी लाइनिंग, कोई भी लाइनिंग क्रिएट कर सकते हो आप। लाइनिंग का साइज जैसे मैंने आपको बताया, अब आपको हुए कि लाइनिंग का साइज कंट्रोल प्लस से बढ़ाएं तो बिल्कुल बढ़ जाएगा, माइनस से कम हो जाएगा। तो हर एक टूल्स का साइज ये बढ़ा सकता है, शेप्स का, जिन जिन का यूज हो सकता है वो आप कंट्रोल प्लस और माइनस के साथ यूज करके देख लीजिएगा।
सेकंड लाइनिंग जो है इसको आप दो बार एंगल कर सकते हो, एक बार बीच में से फिर कहीं से भी आप इसको एंगल करें तो दो बार आप इसको मोड़ सकते हो। थर्ड वाला यूज है, मैं लाइनिंग कलर बदल लेता हूँ, अच्छे से नजर आ जाए। साइज भी थोड़ा मैं कम कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा, अगर मैं यहाँ पे जा करके एल पीच बनाता हूँ, ऐसे ही रेक्टेंगल्स बॉक्स हैं, काफ़ी सारी शेप्स आपको इसके अंदर मिल जाती हैं, इसके अंदर काफ़ी सारी शेप्स आपको मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे ये वाली जो कमांड है, ये पॉलीगॉन्स जो यूज होते हैं, ये कमांड खुद की शेप्स बनाने के लिए कर सकते हो। देखो मैंने यहाँ पे बनाया, क्लिक छोड़ दिया, फिर मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ क्लिक कर रहा हूँ, जहां जहां पर भी मैं क्लिक कर रहा हूँ वो हमारी कमांड सेम वैसे ही वर्क करती जा रही है, जहां जहां पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। और मैं जैसे उसको मिला देता हूँ तो वो एक ड्राइंग बन जाती है। आप उसमें कलर फिल कीजिए, जैसा भी आपको ठीक लगे वैसे आप उसमें एडजस्ट कर सकते हो। तो ऐसे में इस कमांड से, इस शेप्स के द्वारा आप कोई भी शेप्स अपनी मर्जी से बना सकते हैं। ठीक है, डबल क्लिक कर दोगे तब भी वो अटैच हो जाएगी, वापस वहां पे जाके क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी जहां से शुरू किया था। अब देखिए सेकंड समझिएगा, सेकंड आता है हमारा यहाँ पे आउटलाइनिंग एंड फिल। तो पहले मैं मैटर को सिलेक्ट करके और डिलीट कर देता हूँ ताकि फ्रेश बिल्कुल सही तरीके से हमें नजर आ सके। अब अगर मैं कोई ड्राइंग पेंसिल से बनाऊं तो ये कमांड नहीं चलेंगी। क्यों नहीं चलेंगी? क्योंकि ये कमांड जो बेसिकली चलती हैं वो चलती हैं किसी शेप्स पे, वो कमांड जो हमारी चलती हैं वो किसी शेप्स पे चलती हैं। तो मैं एक शेप्स बना लेता हूं, कोई भी शेप्स आप बना लीजिएगा, और उसके बाद आउटलाइनिंग एंड फिल। देखो आउटलाइनिंग जो यूज होते हैं इसकी लाइनिंग के लिए यूज होती है, और दूसरा फिल जो यूज होता है इसके अंदर कलर फिल करने के लिए होता है। आउटलाइनिंग में फर्स्ट कलर यूज होगा और फिल में सेकंड कलर यूज होगा। सिर्फ ये दोनों कमांड शेप्स के लिए यूज होती हैं, और ये जो दोनों कलर हैं फर्स्ट एंड सेकंड, इनका यहाँ पे हम अभी यूज करने वाले हैं। तो first of colour first lining के लिए, तो मैं लाइनिंग का साइज बढ़ा दूं या फिर मैं कंट्रोल प्लस के साथ में कुछ साइज बढ़ा लूं। मैंने फर्स्ट कलर ले लिया, मैंने रेड ले लिया। अब देखना आउटलाइनिंग में लाइनिंग के इफेक्ट हैं। नो लाइनिंग, मुझे लाइनिंग पे कोई भी कलर नहीं चाहिए या लाइनिंग नहीं चाहिए। सॉलिड कलर, जो भी इसमें कलर फर्स्ट टाइम आ रहा है वो सॉलिड कलर में डल रहा है। ये वाला इफेक्ट, मार्कर वाला, ऑयल वाला, इसी तरीके से वो सारे इफेक्ट आपको इसके अंदर मिल जाएंगे कि मुझे कैसा इफेक्ट अप्लाई करना है। वाटर मार्क कलर आपने डाल दिया तो वो इसी तरीके का आएगा। अब अभी मैं इसी ही फाइल के अंदर हूं और मैं कुछ भी बनाता हूं तो वो वैसे ही शो हो जाएगा, वो वैसे ही हमारा शो हो जाएगा। तो वाटर कलर आप डाल सकते हो, यहां से कोई भी वाटर कलर्स आप डालो वो इफेक्ट सेम आएगा। लेकिन, लेकिन आपने इस चीज को नॉर्मल कर देना। क्यों? क्योंकि जब भी आप कोई शेप्स बनाओगे तो वो इसी तरीके की आएंगी। तो आपने क्या करना होगा, आपने आउटलाइनिंग में जाकर के सॉलिड कलर देना होगा, इससे वो बिल्कुल नॉर्मल आएंगे और वो सिर्फ इस फाइल पे ही काम करेगा। अगर आप नया पेज ले लोगे तो उस पर वो वर्क नहीं करेगा, इस फाइल में उसका इफेक्ट रहेगा। अब सेकंड समझ लेना है, ये तो हो गया आउटलाइनिंग के लिए। अब हम आ जाते हैं फिल पे। देखो फिल पे कुछ भी नहीं, क्योंकि पहले तो हम सेकंड कलर लेंगे और कोई भी कलर चूज करेंगे। अब फिल में आना है, नो कलर, पहले से नो कलर है, सॉलिड कलर क्लिक किया, सॉलिड कलर फिल हो गया। ये वाला effect, marker, oil, natural pencils and water colour, तो ये फिल पे इफेक्ट आएगा हमारा, ये फिल पे हम डाल सकते हैं। अगर हम अब कोई भी शेप्स बनाते हैं और जो भी सेकंड कलर हमारा होगा वही कलर उसमें फिल होके आएगा। अगर आप ये चाहते हो कि मुझे इस तरह का कलर फिल करना है, एक नेचुरल लगे जैसे मैंने किसी मार्कर से या वाटर कलर यूज करके किया है, तो वो आप यहाँ से डाल सकते हो। लेकिन आपने बाद में, चलो आपने बना दिया, आप किसी भी शेप्स पे क्लिक करें, फिल पे जाएं और फिर आप उसको नो फिल कर दें। आपको क्योंकि सॉलिड क्यों नहीं, क्योंकि नो फिल करने का बेनिफिट ये है, अगर मैं कोई शेप्स बनाऊं तो उसके पीछे वो बैकग्राउंड रहेगा, ट्रांसपेरेंट रहेगी और मैं अपनी मर्जी से कलर उसमें फिल कर दूं। तो ये चीज आपने याद रखनी है। आपने जो किसी भी शेप्स पे क्लिक करके फिल वाले को आपने नन करना है, फिल पे नहीं रखना है, सॉलिड कलर पे नहीं रखना है और इसको आपने सॉलिड करना है। कई बार हम नन कर देते हैं, इसको भी मैंने नन कर दिया। अब आप कोई शेप्स बनाओगे, देखो कहीं भी बना लो, आपको शेप्स नजर नहीं आएगी। आपको कहेगा कि मैंने कलर भी चूज कर रखा है, कुछ भी ड्राइंग नहीं हो रही है। तो इसका साफ साफ मीनिंग ये है कि लाइनिंग का जो इफेक्ट है आपने बंद कर दिया है और वो सिर्फ शेप्स पे काम करता है। देखो नहीं आ रहा ना, अगर मैं सॉलिड करूँ तो आएगा, और वो इस पे नहीं, इस पे तो सेम रहेगा, सिर्फ वो शेप्स के लिए यूज होते हैं। तो आउटलाइनिंग का आप समझ गए हो, फर्स्ट कलर यूज होगा और बाउंड्री लाइनिंग पे इफेक्ट डालने के लिए फिल का, सेकंड कलर यूज होगा फिल में और अंदर फिल पे इफेक्ट डालने के लिए हम यूज करते हैं। ओके, तो सेकंड कलर मैं व्हाइट करके छोड़ देता हूं। क्यों? क्योंकि जब भी मैं इरेज करूंगा तो बैकग्राउंड मेरा व्हाइट ही रहेगा। अगर आपने सेकंड कलर को कोई और मतलब कलर में डाल दिया है और अब आप इरेज करने लगोगे तो आप देखोगे कि पीछे बैकग्राउंड कलर वही आ रहा। तो ये जो कलर होता है ना, एक तो शेप्स में आता है, दूसरा यहाँ पे आपको मिल जाएगी इसकी डिटेल्स कि ये क्या है, ये बैकग्राउंड कलर भी है, इसलिए मैं वही कलर करूंगा जैसा मेरा पेज है। तो आप ये नोट्स कर ले कि कैसे आप उसको यूज करोगे। अब नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट जो है हमारा एडिट कलर है। अब एडिट कलर का देखिए क्या यूज होता है। यहाँ पे जो आप कलर देख रहे हो ये हमारे कलर्स हैं। अब इनमें से अगर आपको ये लगता है कि मैंने खुद का कोई कलर बनाना है तो आप एडिट कलर में जाकर के बना सकते हो, आप एडिट कलर में जाकर के बना सकते हो। तो मैं एडिट कलर पे जाता हूँ, यहाँ पे हम आएंगे और यहाँ पे आकर के आप इस पे से कोई भी कलर चूज कर ले, इधर से या इधर से, और आप इसको डाउन में करेंगे तो डार्क हो जाएगा, ऊपर करोगे तो लाइट हो जाएगा। आपने जैसा भी करना है वो आप कर लीजिएगा।
अगर मुझे ये बनाना है या ये वाला कलर बनाना है तो आप देखिए यहाँ पे जैसे आपने ये बना दिया, लाइट ग्रीन बना दिया, बिल्कुल ऐड टू कस्टम कर लो, यहाँ पे ऐड होगा। इसी तरीके से एक ही बार में बनाना चाहो तो आप बेशक बना ले, नहीं तो एक एक करके बना ले। यहाँ पे ये ऐड होगा, मुझे ये कलर चाहिए, मैंने ओके कर देना। यहाँ पे नंबर कम ज़्यादा करके कर सकते हो, पर सबसे जी यही रहेगा, एरो को टॉप एंड बॉटम्स के हिसाब से आप एडजस्ट करें, देन ओके कर दें। ये देखिएगा आपका कलर आ गया, लेकिन सेकंड वाले में आया, सेकंड पे क्लिक था, मैं फर्स्ट पे क्लिक करता हूँ और क्लिक कर देता हूँ। अब देखिएगा कोई भी मैंने कलर चूज किया यहाँ से, तो ऐसे में आप उसको यूज कर सकते हो। तो आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर बना सकते हो, एडिट कलर। लेकिन ये जो एडिट कलर है बेसिकली ये जब तक रहता है इसमें, जब तक आप प्रोग्राम को खोल के रखते हो, जैसे आप इसको बंद करोगे वो एडिट कलर इसमें नहीं मिलने वाला। अब देखो इसका एक रीजन मैं आपको बता देता हूँ। मैंने पूरे मैटर को सिलेक्ट ऑल कर लिया, या फिर आप सिलेक्ट में जा करके सिलेक्ट ऑल, शॉर्ट की क्या है कंट्रोल प्लस ए, तो कंट्रोल के साथ ए बटन भी आप दबा सकते हो। पूरा पेज सिलेक्ट हो गया है, कॉर्नर से आप देख रहे हो। डिलीट, डिलीट बटन दबाए, पूरा पेज डिलीट हो जाएगा। अब देखिए इस कमांड का सही यूज सीख लेते हैं। मैंने यहाँ से कुछ शेप्स बना रखी हैं। अ, मैं जो है लाइनिंग पहले बदल देता हूँ, लाइनिंग का साइज भी मैं कम कर देता हूँ। मैंने कुछ शेप्स यहाँ से बना दी और मैंने इनमें कलर फिल कर दिया। इसके अंदर जा करके मैंने कलर फिल कर दिया भाई, मैंने डाल दिया इसके अंदर ये वाला लाइट ग्रीन, मैंने कलर फिल कर दिया, ठीक है। फाइल को कर लेते हैं हम सेव। मैंने फाइल को किया सेव। जैसे मैं फाइल को सेव करता हूँ ये डेस्कटॉप पे चला गया। अब जब भी आप अपनी फाइल को सेव करो, आपने एक पहले सेलेक्ट करना होता है कि मतलब कहाँ पे आप सेव करना चाहते हो, डेस्कटॉप कंप्यूटर की स्क्रीन पे बाहर करना चाहते हो या किसी फोल्डर्स में करना चाहते हो, या फिर आप लोकल डिस्क, आपके कंप्यूटर की जो हार्ड डिस्क के पार्टीशंस होते हैं, लोकल डिस्क सी में तो विंडोज है आपकी, डी है, ई है, एफ है, जो भी आपके उसमें करना चाहते हो, या फिर आप पिक्चर्स में करना चाहते हो। अगर हम टेम्परेरी कर रहे हैं तो हम पिक्चर्स में कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ जा करके यहाँ से मैं नेम डाल देता हूँ, मैंने डाल दिया जीएसएस। यहाँ पे नीचे सेव एज टाइप में फाइल टाइप होते हैं आपके, कि आप इस फाइल को, इस ड्राइंग को, इसको जो सेव करने वाले हो, इसको आप कौन से फॉर्मेट में, फाइल ऑफ टाइप कौन से फॉर्मेट में सेव करने वाले हो। मतलब इस पिक्चर्स को मैं पीएनजी में करूं, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक है, या फिर मैं गिफ्ट में करूं, या फिर मैं जेपीईजी में करूं, या फिर मैं बिटमैप पिक्चर्स में करूं। तो बिटमैप जो पिक्चर्स होती है वो मोनोक्रोम है, 16 में है, 256 कलर में है, या 24 बिट में है। तो ये भी बिटमैप फाइल ही है सारे। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि मुझे ना ये जेपीईजी में करनी है, तो मैं जेपीईजी में करूंगा। यहाँ पे जो नेम है और यहाँ पे वो नेम आप डालें जो कि यहाँ पे पहले से ना हो। जैसे आप कोई नेम डाल लेते हो और वो पहले से है तो वो नीचे डिटेक्शन में दिखा भी देगा, डिटेल्स में शो भी हो जाएगा। लेकिन आपने एक नया नाम डालना है ताकि पहले उस नाम से कोई फाइल वहां पे बनी है वो रिप्लेस ना हो, क्योंकि एक नाम से एक जगह पे एक ही फाइल सेव हो सकती है। अगर आप वही नेम डालते हो तो वो रिप्लेस हो जाएगी। तो चलिए मैंने कोई नेम डाला, सेव कर दिया, तो आपकी फाइल क्या हो जाएगी, सेव हो जाएगी, ऊपर नेम भी आएगा। अब आपका क्वेश्चन ये हो सकता है कि मैंने फाइल सेव कर दी, अब हम काम नहीं कर सकते। बिल्कुल कर सकते हो, जितना आपने वर्क किया था ना वो सेव हो चुका है। अगर आपको ये लगता है कि मैंने अब और काम करना है इसके अंदर, तो हम और काम कर लेते हैं। हमने और काम कर लिया। अब अगर आप इसको सेव करोगे तो ये उसी फाइल में जाता रहेगा, अब दोबारा से नाम नहीं मांगेगा। अब जितना काम किया है उसी में सेव हो गया, ताकि नेक्स्ट टाइम हम इस फाइल को ओपन करके इसमें वर्क कर सके, इसको यूज कर सके। चलिए मैं पेंट्स प्रोग्राम को बंद कर देता हूँ। अब देखना ये कलर यहाँ पे है, मैंने बंद कर दिया ना। अब मैं वापस उस फाइल को ओपन करूंगा, तो मैं ms paint प्रोग्राम को वापस खोल लेता हूं। आप अपने प्रोग्राम को खोल लें। अब देखिए यहाँ पे वो कलर नहीं मिलेगा, क्योंकि एडिट किया गया कलर जो होता है आपका उस फाइल में ही होता है जिस टाइम तक आप उसमें वर्क करते हो। अगर आपने उस फाइल को सेव कर दिया, देखिए फाइल पे गए हम, और या तो मैं ओपन करूं फाइल को या यहाँ पे रिसेंट फाइल, लास्ट टाइम जो जो फाइल हम सेव करते हैं यहाँ पे शो हो जाती है। मैं ओपन करता हूँ और मैंने यहाँ पे ये रही, ये मेरी फाइल थी। अगर आपका कहीं भी क्लिक हो तो आप देख लो आपने कहाँ सेव की थी। अगर आपका डेस्कटॉप पे क्लिक है तो आपने पता है कि मुझे पिक्चर्स में सेव करनी थी हमने हमारी फाइल, और मैंने पिक्चर में सेव की थी, तो मैंने पिक्चर पे क्लिक कर लेना है। फाइल पे क्लिक करें, ओपन कर लें। ऐसे आपकी फाइल देखिएगा ओपन हो गई है यहाँ पे। तो आप अपनी इस फाइल पे आप देख रहे हो यहाँ पे वो कलर नहीं है, क्योंकि वो कलर जब तक रहता है जब तक आपका प्रोग्राम ओपन रहता है। जैसे आप प्रोग्राम को बंद कर देते हो, एग्जिट बिल्कुल क्लोज कर देते हो, तब आपका जो एडिट किया गया कलर है वो चला जाता है, वो दोबारा से नहीं आता। तो अगर आपको ये बोला जाए कि ऐसा ही कलर आपको जरूरत है, ऐसा ही कलर आपने इसमें डालना, तो ऐसा कलर आपको सपोज करो ऊपर है नहीं, सपोज करो ऊपर है नहीं, तो आप क्या करोगे, आप कहोगे दोबारा एडिट कर लेंगे। लेकिन अगर आपके पास नंबर फिक्स नहीं है कि कितने कितने नंबर हमने ऐड किए थे, तो आप बिल्कुल सेम कलर नहीं बना पाओगे, सेम मिक्स नहीं कर पाओगे। तो ऐसा करने की जरूरत भी नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके पास टूल्स है कलर पिकर, जो हमने पहले यूज किया था कलर पिकर। जैसे मैं क्लिक करूंगा कलर सेलेक्ट हो गया, फिर मैं उसको फिल कर लूंगा। तो ये बेस्ट कमांड है हमारे लिए कि हम उसको कैसे यूज कर सकते हैं। देखिए अब ये कुछ इस तरीके से नजर आ रहे हैं। ये क्यों आ रहे हैं? क्योंकि फिल में आपने नो कलर कर देना है और आउटलाइनिंग में आपने सॉलिड कर लेना है। इस तरीके से आप कोई भी, अगर आप चाहते हो कि मैंने कलर फिल करना है, इसके अंदर डालना है, तो वो आप यहाँ से यूज कर सकते हो। अब देखिए नेक्स्ट, अब चलिए ये हमारा एडिट कलर वाला ऑप्शंस कंप्लीट हो गए हैं सारे के सारे, यहाँ तक के टूल से लेकर के शेप्स का और यहाँ से कलर्स के सारे ग्रुप हो गए। तो अब, अब हम जानते हैं यहाँ पे सिलेक्शंस के अंदर क्रॉप्स और ये सारी चीजें हम सीख लेने वाले हैं। तो क्रॉप्स का देखो यूज क्या होता है। देखो हमारा ये काफी बड़ा पेज है और मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना सा पेज रखना है, तो आपने सेलेक्ट करना, सेलेक्ट करते ही क्रॉप वाले कमांड स्टार्ट हो जाते हैं। तो मैं क्रॉप्स पे क्लिक करता हूं तो उतना ही हमारा पेज रह जाएगा। अब मैं इस पेज को और खोल लेता हूं। अगर आप चाहते हो कि नहीं अंडू करना तो आप बेशक उसको अंडू कर लीजिएगा। लेकिन चलिए मैं एक न्यू पेज ले लेता हूँ, एक ब्लैंक पेज, खाली पेज हम ले लेते हैं यहाँ पे, और अब हम नेक्स्ट वर्क करते हैं। अब देखिएगा यहाँ से मैंने कुछ शेप्स बना ली, मैं उसका यूज आपको भी समझाने वाला हूँ, और मैंने इस पर कुछ कलर फिल कर लेना है, ठीक है। तो सिलेक्शन ही ले लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ से सिलेक्ट में सिलेक्शन शेप्स है कि रेक्टेंगुलर सिलेक्शन करें। रेक्टेंगुलर क्या आता है, रेक्टेंगल बॉक्स में ऐसे उसको आप बीच में से पकड़ के उठाओ या उसको छोटा करो या उसको डिलीट करो, जैसा आपको ठीक लगे मूव करो, जो भी आप चाहो, ठीक है। तो चलिए मैं अंडू कर देता हूँ। सेकंड क्या है, free from selection. Free from क्या करता है, आप अपनी मर्जी से सिलेक्ट करते हो, पेंसिल के जैसे मैंने ऐसे करना है, ऐसे करना है, मैंने ऐसे सिलेक्ट करना है, उठा करके मैंने रख दिया। तो फ्री फ्रॉम सिलेक्शन का यूज क्या होता है, आप इसको अपनी मर्जी से सिलेक्ट करते हो, आप इसको अपनी मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हो कि आपने उसको कैसे सिलेक्ट करना है या फिर डिलीट करना है, जरूरी नहीं है आप उसको डिलीट भी कर सकते हो, आप अपनी मर्जी से उसको सिलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आता है सिलेक्ट ऑल। शॉर्ट की क्या है, control plus A. Control plus A पूरा मैटर जो है आपका सिलेक्ट हो जाएगा। Select all control plus A, इससे आपका जो पूरा मैटर है वो सिलेक्ट हो जाता है। तो डिलीट करना है डिलीट कीजिए, नॉर्मल करना है नॉर्मल आप कर सकते हो वापस अंडू करके। उसके बाद अगली कमांड है इन्वर्ट सिलेक्शन। इन्वर्ट सिलेक्शन का क्या यूज होता है, देखिए जब भी हम कोई मैटर सेलेक्ट करते हैं और हम डिलीट करते हैं या उसको कट करते हैं या उसकी कॉपी करते हैं, तो केवल और केवल सेलेक्ट वाले मैटर पर ही उसका इफेक्ट होता है। जैसे सपोज कीजिए मैंने इस मैटर को सेलेक्ट किया और मैं डिलीट कर देता हूं, यहां से करूं या कीबोर्ड से डिलीट करूं तो यही डिलीट हुआ ना, ठीक है। तो इन्वर्ट कमांड क्या यूज होता है, इसका क्या यूज करेंगे हम इसका देखना। मैं मैटर को सेलेक्ट करता हूं, मैं इसको इन्वर्ट करता हूं और इन्वर्ट करने से रिवर्स हो जाता है। सिलेक्शन का जो यूज है वो बदल जाएगा। देखिए मैंने इस पर क्लिक किया, अब जैसे मैंने क्लिक किया और मैं डिलीट करता हूं तो अब ये डिलीट नहीं होगी। मतलब, मतलब ये था, अगर मैं किसी मैटर को सिलेक्ट करता हूं और मैं करता हूं इनवर्ट सिलेक्शंस, तो इससे जो डिलीट करेंगे मैटर या कॉपी करेंगे या मूव करेंगे तो सिलेक्शन वाले पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा अगर मैं इनवर्स कर देता हूं। और अदरवाइज हम कुछ भी काम करते हैं, सपोज कीजिए हम कुछ भी काम करते हैं और सीधे कर देते हैं डिलीट या हम इसको मूव कर लेते हैं, तो सिर्फ सिलेक्शन पर उसका इफेक्ट पड़ता है। तो कहने का साफ सा मीनिंग यही है कि सिलेक्ट करने से उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, डिलीट का, कट का, कॉपी का, अनोदर सारे पेज पे उसका इफेक्ट पड़ेगा, तो रिवर्स हो जाएगी कमांड। डिलीट जो कि हम पहले से करते हुए आ रहे हैं, मैटर को सेलेक्ट करके डिलीट करने के लिए, तो आपका मैटर क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। चलिए मैं अंडू कर लेता हूँ। नेक्स्ट वाला क्या आता है हमारा, नेक्स्ट वाला जो आता है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन, अब देखिए ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन का भी यूज हम सीख लेते हैं। तो मैं कोई शेप्स बनाने वाला हूं, मैंने कुछ शेप्स यहाँ से बना दी हैं। अब सपोज कीजिए मैं किसी मैटर को सेलेक्ट करता हूं, मैंने इतना मैटर सेलेक्ट किया, ये जो सारा का सारा चारों तरफ से जो नजर आ रहा है उसको व्हाइट स्पेस बोला जाता है। ये सारा मैटर मैं उठा के वहां ले जाने वाला हूँ। अब ये देखिए सारा ही आ गया, मतलब ये जो व्हाइट एरिया है ये सारा आ गया इसमें। मुझे तो सिर्फ ड्राइंग चाहिए थी, केवल स्टार चाहिए था। तो, तो क्या करें हम इस चीज का, तो इसके लिए मुझे यहां जाकर के ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही मैं ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन पे अप्लाई कर दूंगा, चेक मार्क करूंगा, यहाँ पे अप्लाई होगा ये। अब जो मेरा मैटर है वो ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन रहे, रहेगा। ये देखिए फोरग्राउंड, सिर्फ जो ड्राइंग ड्राइंग होती है ना वो वो जाएगी, जो इसका ये जो खाली व्हाइट स्पेस एरिया है ना ये नहीं जाएगा, मतलब सिर्फ ड्राइंग को उठा करके ले जाएगा और जो बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट रहेगा, बैकग्राउंड जो हमें नजर आता रहेगा। तो ऐसे में ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन का यूज कर सकते हो। तो आप इसको अप्लाई करके रखें, अगर आपको सिर्फ ड्राइंग चाहिए, बैकग्राउंड सिलेक्शन एरिया नहीं चाहिए है तो ये बेस्ट ऑप्शन है। और दूसरा ये होता है जब आप मैटर पेस्ट भी करोगे तो सिर्फ ड्राइंग ड्राइंग आएगी, न कि बैकग्राउंड जो एरिया आप सेलेक्ट करके पेस्ट करते हो वो नहीं आएगा। तो ये कमांड हमारी कंप्लीट हुई। नेक्स्ट आ जाती है क्रॉप्स हमने कर लिया, रीसाइज। किसी भी मैटर को सिलेक्ट करके उसका साइज बदलने के लिए, अगर आप मैटर को सिलेक्ट नहीं करते तो पूरे पेज पे इसका इफेक्ट होता है। अब यहाँ पे साइज के दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अगर आप किसी मैटर को सिलेक्ट करके उसको पिक्सल में बदलना चाहते हो कि ये इतने बाई इतने पिक्सल का साइज हो जाए इस इमेज का, तो आप पिक्सल में कर लें। यहाँ से हॉरिजॉन्टल में कितना और वर्टिकल में कितना, मतलब जैसे मैं बोलूँ कि 50 बाई 60 का हो जाए तो 50 बाई 60 मतलब 50 हॉरिजॉन्टल में विड्थ और वर्टिकल हाइट ऊपर से नीचे, तो वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो ये कमांड मेंटेन हो रही है ना, ये दोनों एक साथ होंगी। अगर मैं इसको ना हटाऊं, अगर मैं इसको यहां से अप्लाई रखता हूं ना, तो ये दोनों एक साथ काम करेंगे। देखिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं, मैं चलो परसेंटेज के हिसाब से दिखाता हूं। परसेंटेज में क्या है, ये सिलेक्शन है। अगर मैं ये चाहता हूं कि ये 150 का हो जाए, जैसे मैंने 150 किया, ये दोनों एक साथ काम करेंगे क्योंकि ये मेंटेन दोनों एक दूसरे से जुड़ गई हैं। अब मैं 100 से 150 हो गया तो 50 में बढ़ गया है। अब आप कहोगे कि दोबारा जाना 150 दिखाएगा, नहीं 100 दिखाएगा। ऐसा क्यों? ये एक एग्जाम्पल है कि मान लो आपका मैटर है 100%, तो आप उसमें प्लस करोगे तो बढ़ेगा और माइनस करोगे तो साइज घट जाएगा। तो रीसाइज एंड स्क्यू, स्क्यू तिरछा करना, टेढ़ा करना। तो कहने का मीनिंग, अगर आप वैल्यू बढ़ाओगे तो सिलेक्शन वाले मैटर का साइज बढ़ेगा, उसमें चाहे आपकी ड्राइंग है, टेक्स्ट है, कुछ भी जितना सिलेक्शन में है तो बढ़ जाएगा, और कम करोगे तो कम हो जाएगा। तो मैंने बताया पिक्सल में करना है या आपने परसेंटेज में करना है। दूसरा, अगर आप इसको हटा दो, आपको अगर ठीक है हटा दिया, मैं चाहता हूं सिर्फ वर्टिकल में साइज कम हो, तो मैंने कहा कि 60% 60 रह जाए, 60% 60% रह जाए, तो 40 लेस हो गया ना। हॉरिजॉन्टल में इतना ही रहना चाहिए, देखना ओके करते हैं। देखो चौड़ाई तो उतनी रही और ऊपर से नीचे कम होगा। तो इसका मीनिंग ये होता है आप अपने मैटर को सेलेक्ट करके उसको साइज दे सकते हो। इसकी तिरछा करना, टेढ़ा करना, हॉरिजॉन्टल में कितने परसेंट, मैं कहता हूँ भी तीस परसेंट टेढ़ा हो जाए तो तीस परसेंट टेढ़ा हो जाएगा, तो आप उसको स्क्यू कर सकते हो। हॉरिजॉन्टल में आप उसको स्क्यू कर सकते हो, और वर्टिकल में करना है तो वर्टिकल में आप उसको कर सकते हो। ये देखिए वर्टिकल में हो गया, साइज कम नजर आ रहा है तो मैंने इसको बढ़ाना होगा क्योंकि इतने एरिया में वो नजर नहीं आ रहा था। बस चलिए मैं अंडू कर लेता हूँ, बाय डिफॉल्ट सेटिंग हो जाएगी, वापस हो जाएगा। रोटेट पे आ जाते हैं। देखो मैंने अगर ड्राइंग को सिलेक्ट नहीं किया है तो वो पूरे पेज पे इफेक्ट दिखाएगा। देखो पूरा पेज राइट में रोटेट हो गया, वापस मैं फिर लेफ्ट में करूं ऐसे हो गया। और अगर आप किसी मैटर को, मैं थोड़ा सा ना टेक्स्ट टाइप कर लेता हूँ, उस पर अच्छे से थोड़ा सा हम समझ पाएंगे। ये देखिएगा, तो मैंने सिर्फ जितने एरिया को सिलेक्ट किया है मैं रोटेट करता हूँ लेफ्ट में, आपको क्या सारा नजर नहीं आ रहा, क्यों? क्योंकि उसका साइज जो है वो कम है, तो आप उसको साइज को बढ़ा सकते हो, रोटेट हो जाएगा। ऐसे ही लेफ्ट में, लेफ्ट में रोटेट हो जाएगा। ऐसे ही मैं उसको रोटेट कर रहा हूँ इस तरीके से, आप वापस करते रहे रोटेट। ऐसे तो मैं साइज को फिर से बढ़ा लेता हूँ, ऊपर से नीचे आप बढ़ा सकते हो। तो यहाँ से रोटेट करने के लिए 180 डिग्री में हो जाएगा। वर्टिकल ऊपर से नीचे, ये देखिए आर ऊपर से नीचे की तरफ आ गया, फिर से मैं वर्टिकल करूंगा सीधा हो जाएगा। अब यहाँ से मैं करता हूँ हॉरिजॉन्टल, इधर से इधर आ गया, और वापस करता हूँ हॉरिजॉन्टल, फिर से सीधा होगा। तो ऐसे में कोई भी ड्राइंग्स हो सकती है, आप उसको यहाँ से रोटेट कर सकते हो, ठीक है। ये भी हमारा क्लियर हो जाता है यहाँ पे। अब चलिए नेक्स्ट कमांड हम ले लेते हैं, इमेज जो ग्रुप है वो हम क्लियर कर चुके हैं। कट, किसी भी मैटर को सिलेक्ट करके अगर आप उसको कट करते हो तो वहां से वो कट जाता है। उसको जैसे आप पेस्ट करोगे तो वो अलग से आएगा, और जितनी बार आप पेस्ट करते जाओगे कट किया गया मैटर आपका पेस्ट होता रहेगा। कट एंड पेस्ट एक तरीके से मूव है, लेकिन मूव में ये होता है कि अगर मैं सिलेक्ट करके उठा लूं तो वो एक ही मैटर रहेगा। इससे क्या रहेगा, वो मैटर आपका एक ही जगह पे आप उसको ले जा सकते हो। लेकिन अगर आप उसको कट करके पेस्ट करते हो तो वो बार बार पेस्ट होता रहेगा। अब आप ये कहने वाले हो कि इसको मूव कर लूं, कॉपी करके पेस्ट कर लूं, ठीक है बिल्कुल वो भी हो जाएगा, लेकिन यूज क्या बता रहा हूं मैं कि कट करने के बाद मैटर पेस्ट हो जाता है। चाहे आप जितनी बार पेस्ट करो, जब तक आप कोई दूसरा मैटर कॉपी या कट नहीं करते तो पेस्ट में वही आता है। पेस्ट में कट किया गया मैटर भी हो जाता है, पेस्ट कॉपी किया गया भी हो जाता है, पर कट में वो वहां से कट जाता है और पेस्ट करोगे तो वो आएगा। अगर आपने कट करके पेस्ट ही नहीं किया तो समझो क्या हो गया, डिलीट हो गया। चलिए तो कमांड अच्छे से समझ ले। किसी भी मैटर को अगर आप कट करते हो तो कट जाता है, अगर आप उसको पेस्ट नहीं करोगे तो सोच लो डिलीट हो गया, लेकिन मैं पेस्ट कर रहा हूं तो अलग से आ जाएगा। और आपको कट पेस्ट करना तो उठा के ना यहाँ से रख ले। अगर मैं इस फाइल में इस मैटर को नहीं रखना चाहता तो मैं कट कर देता हूं, मैं इसको किसी नए पेज पे ले जाना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले कंप्यूटर हमसे पूछ लेगा कि आपने जो ये फाइल, सॉफ्टवेयर हमसे पता कर रहा है कि आपने जो फाइल बनाई है आप इसको सेव करना चाहते हो, जो भी काम है आपका, नहीं सेव नहीं करना, ठीक है। और आप देखना पेस्ट करना तो यहाँ आ गया, तो कट पेस्ट एक जगह से दूसरी जगह उसी फाइल में करो तो आप वहीं से भी कर सकते हो, आप इसमें भी आप जितनी बार चाहो पेस्ट कर सकते हो। यानी कॉपी एंड पेस्ट का रीजन समझे। देखिए कॉपी एंड पेस्ट का रीजन क्या होता है, सपोज कीजिए मेरे पास एक मैटर है, ये वाला है, और मैं सेम ऐसे ही बनाना चाहता हूँ, बिल्कुल एज इट इज बनाना है मुझे। कोई ड्राइंग थी पहले किसी की थी, मैंने उसको सेलेक्ट कर लिया, मैंने फिर उसकी कॉपी कर ली। ये दोनों कमांड जब चलती हैं जब हम ये बताते हैं कि इसको करना है कट या कॉपी, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया, कॉपी करना है, बस कॉपी पे क्लिक करना, आपने उसकी कॉपी कर ली कंप्यूटर ने, ठीक है। मैंने बाहर क्लिक कर लिया, बाहर क्लिक क्यों किया, सेलेक्ट वाला इफेक्ट जो है हट जाएगा, सिलेक्शन हट गया मतलब डिसलेक्ट हो गया। अब मैं पेस्ट करता हूँ, जैसे मैं पेस्ट करूंगा कॉर्नर में आया, मैं उसको पकड़ के कहीं भी लगा लूँ, जितनी बार मैं पेस्ट करूंगा मैटर हमारा पेस्ट होता रहेगा, ठीक है। तो ये जब तक वही पेस्ट होता रहेगा जब तक आप दूसरा ना कर लो। अब आप कहोगे कि मैं ना इतने सारे मैटर को सिलेक्ट करके अब फिर से कॉपी करूं, हो गया, ठीक है। अब पेस्ट करना, एक दूसरा आ गया, एक दूसरा आ गया। अब पेस्ट में यही आ-, आता रहेगा, बार बार यही आता रहेगा आपका पेस्ट में। तो जो मैटर आप सेलेक्ट करके कट करते हो या कॉपी करते हो वो पेस्ट होता चला जाता है, ठीक है। और ये आपको कि कब तक होता है, जब तक आपका कंप्यूटर स्टार्ट है और किसी और प्रोग्राम में आप कट या कॉपी नहीं करते हो, किसी दूसरे प्रोग्राम में नोटपैड, वर्डपैड या अलग कोई भी है, तो पेस्ट यही चलता रहेगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखें आप, ये आपका ड्राइंग प्रोग्राम है, पेंट्स प्रोग्राम। अगर आप इसको कॉपी कर कर आप नोटपैड में ले जाकर के पेस्ट करने लगे तब नहीं होगा ये। क्यों? क्योंकि ये एक ड्राइंग प्रोग्राम है, ठीक है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, किसी भी ड्राइंग को अगर आप कॉपी कर लेते हो तो किसी भी ड्राइंग प्रोग्राम में आप उसको पेस्ट कर सकते हो। बेसिकली आप ms paint ही कर रहे हो तो आप ms paint में वर्क करोगे तो आप जब तक आप इसको पेस्ट कर सकते हो जब तक कि आप कोई दूसरा मैटर कट या कॉपी ना कर लो, कंप्यूटर उसको ऐड रखता है। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन भी होगा कि मैं प्रोग्राम को बंद कर दूं, ठीक है, और मैं उसको सेव भी नहीं करता, और मैं फिर से मैंने एक दोबारा से पेंट्स प्रोग्राम ओपन कर लिया और मैं पेस्ट करूं तो बिल्कुल वही पेस्ट हो जाएगा आपका। तो यहां से जब तक आप कोई दूसरा मैटर कट या कॉपी नहीं कर लेते पेस्ट में वही आता रहता है जब तक आपका सिस्टम स्टार्ट। अगर आपको कोई कंप्यूटर बंद करके फिर खोल के करूं फिर नहीं होगा, क्योंकि कंप्यूटर स्टार्ट है तो उस डाटा को अपने अंदर कवर रखता है कॉपी वाले मैटर्स को, ठीक है। तो चलिए ये तो हुआ पेस्ट का। अब एक और ऑप्शन मैं बता दूं, अगर आप मैटर को सिलेक्ट करते हो, शॉर्ट बता देता हूं मैं आपको, और आप उसको ये देखिएगा कंट्रोल के साथ, मैं कंट्रोल बटन दबा के बीच में से पकड़ता हूं और उठा करके यहां रखता हूं और क्लिक छोड़ता हूं, कंट्रोल नहीं छोड़ता।
कंट्रोल नहीं छोड़ता। अगर मैं कंट्रोल छोड़ दूं तो ये, ये देखिए यहाँ पे अब ये एक ही रहेगा, एक ही रहेगा। अगर मैं कंट्रोल दबाता हूं और क्लिक करके उठा के छोड़ता हूं तो यहाँ पे फिर से कंट्रोल दबाए रखना है मैंने, फिर से क्लिक से पकड़ता हूं माउस से और फिर उठा के रखता हूं तो पेस्ट। ये देखिए अब आप ये देख रहे हो ना, यहाँ पे इसके पीछे बैकग्राउंड ये छुप रहा है। क्यों छुप रहा है? क्योंकि इधर जाकर के ट्रांसपेरेंट चालू नहीं है। ट्रांसपेरेंट देखो अप्लाई होगा ना, अब देखना मैंने इस पर क्लिक किया, ये देखो अब ड्राइंग ड्राइंग आ रही ना, तो ये बेस्ट ऑप्शन है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन का। आप कितनी बार पेस्ट करो, और ये सिर्फ यही नहीं, जितना सेलेक्ट है, चाहे उसमें ड्राइंग है आपकी, फोटो है आपके, कुछ भी, तो आप उसको पेस्ट कर सकते हो। ठीक है, अब एक कमांड और रह गई इसमें, यहां जाओ अंदर पेस्ट फ्रॉम, ये पेस्ट तो वही है बाहर वाला। पेस्ट फ्रॉम का मीनिंग क्या होता है? देखो ये जो बाहर वाला हम पेस्ट करते हैं, ये तो हमने कट या कॉपी किए गए मैटर में यूज करते हैं हम इसको। ये जो पेस्ट फ्रॉम है ये किसी सेव फाइल में से आप उसको अपने प्रोग्राम के अंदर लाने के लिए करते हैं। मतलब सपोज करो कि मुझे ये फोटो यहाँ पे पेस्ट करना है इसमें, तो मैं जैसे इसको ओपन करूंगा तो ये यहाँ पे आ जाएगा। तो पेस्ट फ्रॉम के द्वारा हम सेव हुई ड्राइंग्स, फोटो, इमेज जो भी हैं आपके पास में, उन सबको इसके अंदर पेस्ट कर सकते हो, कोई भी क्लिप्स है तो पेस्ट फ्रॉम पे जाइए। जैसे मैंने ये इमेज लेनी है तो फाइल ऑफ टाइप कोई भी हो सकता है, पीएनजी, जेपीईजी कुछ भी हो सकता है आपका, तो उसको आप पेस्ट कर सकते हो। अब आपको इसको कंट्रोल के साथ करके देखो, कंट्रोल दबाओ, क्लिक करते चले जाओ, पेस्ट होता चला जाएगा। ठीक है, तो पेस्ट फ्रॉम के द्वारा अंदर से हम कोई भी फाइल, फोटो इसके अंदर पेस्ट कर सकते हो ड्राइंग वाली। तो अगर आप ओपन से फोटो लेके आओगे ना तो वो मेन फोटो फाइल के अकॉर्डिंग खुलेगा, और अगर आप वो एक बार में एक ही खोल सकते हो। अगर आपने कोई फोटो ओपन कर लिया, देखो मैंने ओपन किया, मैंने ये फोटो ओपन कर लिया, ये पूछ रहा है इसको सेव करना है, नहीं, लेकिन आपने इस पर कुछ भी काम किया, सेव किया, तो ये मेन फोटो जहां पे से हम लेके आए ना वहीं पे सेव हो जाएगा। और ये अगर मैं फिर ओपन करता हूं दूसरा, तो फिर दूसरा खुलेगा, वो चला गया है। तो कहने का मतलब यहां से तुम फोटो को खोल रहे हैं, एक तरीके से फाइल यूज कर रहे हैं, लेकिन आपने किसी भी पेज के अंदर, नया पेज मैंने ले लिया, यहां से नया पेज ले लिया, आपने पेस्ट फ्रॉम करके ही अंदर से फोटो को ओपन कर लेना है। इससे क्या रहेगा, इससे हमारा जो फोटो है वो सेफ रहेगा, जहां से हम लेके आए ना वहां से बस कॉपी होके आया एक तरीके से। अब इस पे मैं डिलीट करूं, कट करूं, कॉपी करूं या इस पे कुछ भी पेंसिल यूज करूं तो उस फोटो पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर आप फाइल से उसको ओपन कर कर उस पर ऐसे पेंसिल वगैरह या कटिंग वगैरह करके सीधे सेव करते तो ये उसी फोटो पे इफेक्ट पड़ जाता। तो चलिए ये तो हो गया हमारा होम कंप्लीट। अब नेक्स्ट देखिएगा, उससे पहले मैं एक छोटी सी डिटेल और आपको बता दूं, एक जो बेसिकली डिटेल हम यूज करते हैं कि देखिए अगर हम एक नया पेज ले लेता हूं, कोई भी हम टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं, थोड़ा सा मैं उसका साइज और बढ़ाने वाला हूं। यहाँ से मैं कुछ भी टेक्स्ट जो है टाइप कर लेता हूँ, इसको बेसिक सिंपल फॉन्ट में मैं करने वाला हूँ, और मैं फिर इरेजर पे आता हूँ। इरेजर पे आपने क्लिक कर लेना है, सेकंड आपने कलर ले लेना है और आपने राइट साइड क्लिक करके माउस से राइट साइड क्लिक करके उस पर आप कलर डाल सकते हो। सेकंड कलर लेना, कलर सीधे ही क्लिक करना और माउस से बस राइट साइड क्लिक करना डालते वक्त, तो वो राइट साइड से उस पर कलर फिल कर सकता है। तो ये एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन थी।
जैसे आप बैकग्राउंड कैसा था, वाइट था ना, तो वाइट कर लेना है हमने। अब देखिए एक और छोटी सी ड्राइंग्स, पहले तो आप यहाँ से इसको ट्रांसपेरेंट को अप्लाई रखें, ठीक है। मैंने एक शेप्स ले ली, ओके। मैं इस पर एक छोटा सा एक जो है ड्राइंग्स इफेक्ट में बनाने वाला हूँ। जैसे मैंने यहाँ से ले लिया, मैंने यहाँ से ले लिया, यहाँ से मैंने ये शेप्स एडजस्ट कर दी यहाँ से और यहाँ से। अब मैं इस पर जो है कलर अप्लाई कर लेता हूँ। मैंने कोई भी कलर इस पर जो है डाल दिया। फर्स्ट वाला डालना है, सेकंड वाला नहीं यूज़ करना मैंने, वो तो बैकग्राउंड होता है हमारा, रेड कलर मैं डाल लेता हूँ। अब देखिएगा मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं शिफ्ट दबाता हूँ, कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस कर लेना है और इसको आप जैसे जैसे लेके जाओगे ना तो एक ये ड्राइंग है। अक्सर बच्चे करके देखते हैं कि भाई मुझे एक ड्राइंग बनानी है, वो कैसे बनाई, ये क्या है, ये मल्टी पेस्ट हो रहा है शिफ्ट दबाने से। और कंट्रोल से क्या होता है, कंट्रोल से एक एक पेस्ट होता है और ये शिफ्ट दबाने से मल्टी पेस्ट हो रहा था, ठीक है। तो बस ये यूज होता है इसका। तो चलिए व्यू पे चलते हैं फिर हम। तो मैं एक नया पेज ले लेता हूँ। व्यू का यूज क्या होता है, जूम इन। मैं एक ड्राइंग छोटी सी क्रिएट कर लूँगा ताकि हम जूम करें तो हमें नजर आता रहे पेज हमारा जूम हो रहा है, ठीक है। अब इधर हम आते हैं तो माइनस करते हैं, पेज का साइज कम हो जाएगा, कॉर्नर में भी आपको नजर आ रहा है, प्लस करेंगे तो बढ़ जाएगा। तो यहाँ से जूम आउट करने से साइज कम होगा, जूम इन करने से अंदर से बढ़ जाएगा, हंड्रेड करेंगे तो फिक्स हो जाएगा हंड्रेड तक का साइज, चाहे आप माइनस करो या प्लस करो। रूलर, ये रूलर है, इसको लगाना है या हटाना है। ग्राफ लगाने के लिए देखो ग्राफ का क्या काम होता है, जैसे हम कोई ड्राइंग ग्राफ पेज के अकॉर्डिंग काम करते हैं तो हम ग्राफ पेज लगा सकते हैं। तो ऐसे ही ग्रेड लाइन्स आपने लगानी है और हटानी है, यहाँ से अगर आप चाहो तो लगा हटा सकते हो। प्रिंट में ग्रेड लाइन नहीं आते हैं, ये सिर्फ हमारी हेल्प के लिए कि हम ग्राफ पेपर लगा करके वर्क करते थे, ड्राइंग करते थे, बस उसके लिए। अगर मैं यहाँ से स्टेटस बार, स्टेटस बार को मैं लगाना हटाना चाहता हूँ, देखो स्टेटस बार जो नीचे वाला है हमारा, जहाँ से पेज के साइज को कम ज़्यादा किया जाता है या कितने इंच का पेज हमारा खुला हुआ है, तो स्टेटस बार टूल लगाने और स्टेटस बार टूल को हटाने के लिए यूज हम कर सकते हैं। उसके बाद आता है फुल स्क्रीन। अब फुल स्क्रीन से हमारा जो पेज है वो फुल स्क्रीन हो जाएगा। या तो मैं क्लिक कर दूं, डबल क्लिक कर दूं पेज पे, या फिर फुल स्क्रीन करके कीबोर्ड से ई एस सी एस्केप की यूज करना है। लेफ्ट में सबसे टॉप में फर्स्ट की, एफ वन के बिल्कुल लेफ्ट में ई एस सी एस्केप की। एस्केप की का बेसिकली बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनमें यूज किया जाता है, जैसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है हमारा, टैली है, बिजनेस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है, कुछ गेम्स होते हैं फुल स्क्रीनिंग ग्राफिक्स गेम्स होते हैं, तो उन सब पे आप एस्केप की करके नॉर्मल स्क्रीन कर सकते हो। तो एस्केप की इजेक्ट किया जा सकता है किसी वर्क के लिए, और यहाँ से इसमें नॉर्मल करने के लिए स्क्रीन को हम यूज कर सकते हैं।
तो फुल स्क्रीन को क्लोज करने के लिए अब देखिएगा फुल स्क्रीन है और थंबनेल्स, थंबनेल्स का मीनिंग क्या होता है? देखो थंबनेल्स तब चलता है जब हम जूम कर लेते हैं। जैसे हमने जूम कर लिया, जूम एरिया होने के बाद थंबनेल्स में क्या होता है, एक छोटे आकार की एक विंडोज थंबनेल्स विंडोज शो हो जाती है हमारी। इसको मैं बड़ा कर लूँ चाहे, अब देखो मैं इसको ऐसे यूज करता हूँ, इसको मैं उठा करके यहाँ रखता हूँ, इधर मैंने इसको कर लिया, इधर कर लिया। अब देखो मैं यहाँ से यूज कर रहा हूँ इसको, मैं इसको दाएँ से बाएँ करता हूँ, ऊपर से नीचे करता हूँ, तो थंबनेल्स में वो मेरा जो नॉर्मल पेज है वो नजर आता रहेगा, जो मेरा नॉर्मल पेज है वो नजर आता रहेगा। तो थंबनेल्स किया जा सकता है डाटा को ऐसे। चलो मैं नॉर्मल करता हूँ, या तो मैं यहाँ से बंद कर दूँ, या फिर मैं यहाँ से बंद कर दूँ, या मैं हंड्रेड कर दूँ, तब भी वो बंद हो जाएगा, क्योंकि वो प्लस पे ही चलता है। और एक छोटी सी विंडो नजर आती रहेगी हमें काम करते वक्त कि रियल में वर्क जो हम कर रहे हैं उस पर वो दिखता रहेगा हमें कि कैसे नजर आएगा। जूम में थोड़ा बड़ा दिखता है तो नॉर्मल कैसा दिखेगा, बस इतना सा वर्क किया जा सकता है थंबनेल्स में। तो home tab complete, view tab complete. तो अभी आ जाते हैं हम फाइल पे। तो कोई भी आपने फाइल बनानी है, ड्राइंग बनानी है, उसको क्या करने के लिए, सेव करने के लिए। तो आपकी फाइल क्या हो जाएगी, सेव हो जाएगी। मैं यहाँ पे कोई भी नेम डाल दूँ, देखो पहले से ये नेम डाला हुआ है, पिक्चर में आप देख रहे हो पहले से नेम डाला हुआ है, तो मैं एक नया नेम डाल देता हूँ, वो नीचे दिखा देता है। पीएनजी फाइल चाहिए, जेपीईजी चाहिए, कोई भी आपकी मर्जी आप ले सकते हो, तो वो आप यहाँ से, यहाँ से डाल सकते हो। देखिए मैं आपको पहले बता रहा था कि मैंने डाला जीएसएस, अब जीएसएस डाला, जेपीजी फाइल है, और जैसे ही मैं सेव करूंगा, ये जीएसएस फाइल है, मैं सेव करूंगा, ये क्या बता रहा है, JPG already exists, do you want to replace it, क्या आप इसको बदलना चाहते हो? अगर मैंने येस कर दिया तो ये फाइल चली जाएगी और इस नाम से यहाँ हमारी करंट टाइम वाली फाइल सेव हो जाएगी। इसलिए क्या करना है, हर बार एक नया नेम दे देना। तो मैंने सेव कर दिया, फाइल सेव हो गई ऊपर। तो न्यू एक नया पेज लेने के लिए, ओपन किसी भी फाइल को ओपन करने के लिए, कोई फोटोज है या कोई ड्राइंग है आपकी, आप उसको ओपन कर सकते हो। अब नेक्स्ट कमांड है सेव एज। सेव एज पे अगर आप क्लिक करते हो तो उसके साइड में कुछ कमांड आपको मिल जाती हैं। तो सेव एज के अंदर यहाँ पे एक कमांड है, जब हम फाइल सेव कर रहे थे ना, पीएनजी करनी है, जेपीजी करनी है, बिटमैप करनी है, गिफ्ट करनी है, किसी भी फाइल टाइप में आप अपनी फाइल को सेव कर सकते हो। जैसे मैंने पीएनजी करनी है तो मैं पीएनजी कर दूं और मैं नेम डाल दूं, जैसे मैंने वन डाल दिया तो मेरी फाइल सेव हो गई। अगर आपकी फाइल सपोज करो आपको कोई ये बोलता है कि ये जो आपकी फाइल है ना, ये आपकी पीएनजी है, आपने इसको जेपीजी में बदलना है, तो आपने सिर्फ उस फाइल को ओपन करना है और सेव एज में आना है, आप जेपीजी पे क्लिक कर दो। आपको बोला जाए बिटमैप में बदल दो, बिटमैप पे क्लिक कर दो, गिफ्ट में बदल दो, गिफ्ट फाइल में फॉर्मेट में क्लिक कर दो। तो आपने जिस भी फाइल पे क्लिक करोगे और बस नेम डालना है आपने और वो फाइल आपकी वहां पे सेव हो जाएगी। तो फाइल में जैसे मैं ओपन करता हूँ, देखिए दिखने में सारी सेम होती हैं, फाइल टाइप का फर्क होता है। आपको फाइल टाइप का मतलब कई बार रिक्वायर हो जाती है, नेट पे हम फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, किसी सॉफ्टवेयर में अपलोड करने के लिए रिक्वायर आ गई कि भाई आपका जो फोटो है वो सिर्फ पीएनजी होना चाहिए, वो सिर्फ जेपीईजी होना चाहिए या फिर बिटमैप का होना चाहिए, तो भी आप इस कमांड का यूज कर सकते हो, तो भी आप इस कमांड का यूज कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे ये फोटो है, मैं इस पे यहाँ पे राइट साइड क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ सबसे नीचे, तो वो मुझे दिखा देगा कि फाइल टाइप क्या है, पीएनजी है।
पीएनजी है और इतने केबी की साइज की है। और अगर मैं इस पे क्लिक करके प्रॉपर्टी पे क्लिक करता हूँ, ये बिटमैप है, ये इतने साइज की है। क्वालिटी का फर्क हो सकता है, थोड़ी ही ज़्यादा साफ नजर आ गई बिटमैप में, पीएनजी में थोड़ी कम क्लियरिटी आ गई। होती तो सारी फोटो हैं पर प्रॉपर्टीज पीएनजी फाइल टाइप है या फिर जेपीईजी फाइल टाइप है। तो मीनिंग आप समझ गए होंगे अच्छे से कि अगर आप चाहते हो अपनी फाइल को स्टार्टिंग में ही आपने सेव कर दी है और बाद में ये बोला गया कि इस फाइल को आप पीएनजी में बदल दो, जेपीजी में बदल दो, तो सेव एज क्या करता है, किसी भी सेव फाइल को खोल करके सेव एज में आकर के आप इसका फाइल टाइप बदल सकते हो। दूसरा सेव एज का यूज, देखो सेव एज के कई यूज मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये जो कमांड्स अभी आप सीख रहे हो ये आपके कंप्यूटर्स में आपको लाइफ टाइम ही यूज करनी है और इनकी डेफिनेशन सेम रहेगी। कई बार किसी को कंफ्यूजिंग हो सकती है कि सेव और सेव एज में क्या डिफरेंट होता है। सेव किसी भी फाइल को सेव करने के लिए, अब बहुत सारे कैंडिडेट स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि नई फाइल बनाकर सेव करने के लिए, देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि नई फाइल को ही हम सेव करते हैं। सेव किसी भी फाइल को किया जा सकता है। आपने कोई नई फाइल ली, आप सेव पे क्लिक करते हो, नेम मांग लेगी, सेव होगी, ठीक है। कल को आपने उसी फाइल में काम करना है, दोबारा से उसमें एडिटिंग करनी है, तब भी आप सेव करोगे। तो कहने का मीनिंग साफ सा है, किसी भी फाइल को सेव करने के लिए। और हाँ, अगर आप स्टार्टिंग में नई फाइल लेकर के सेव करते हो तो वो नेम मांग लेती है। दोबारा से आप उस फाइल को खोल के उसमें कोई भी चेंजिंग कर रहे हो, आप नया मैटर डाल रहे हो, डिलीट कर रहे हो, कुछ भी ऐड कर रहे हो, डाटा डेली का काम है आपका, चाहे वो डाटा एक्सेल है और डेली एंट्री चढ़ानी है आपने, आप एक ही फाइल रखोगे ना तो आप उसमें बस सेव करते जाओगे, दोबारा नेम नहीं मांगती है सेव फाइल, उसी फाइल में सेव होता रहेगा। तो सेव किसी भी फाइल को सेव करने के लिए, अब सेव एज समझे, सेव एज का यूज जब किया जाता है जब आपकी कोई फाइल ऑलरेडी सेव है और आप उसको ओपन करके और आप सेव एज पे आते हो, या तो फाइल टाइप बदलना हो, अगर इस प्रोग्राम में फाइल टाइप आपका आपको नजर आ रहा है जेपीईजी है, काफी सारे प्रोग्राम होते हैं जैसे नोटपैड है उसमें फाइल टाइप एक ही रहता है, अनदर प्रोग्राम है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है उसमें भी फाइल टाइप मिल जाएंगे। तो चलो अपने टॉपिक पे आते हैं। तो सेव एज पे आप जैसे ही सीधे क्लिक करोगे तो एक तो आप यहीं पे फाइल सेव कर रहे हो बार बार पिक्चर में, आपको बोला जाता है इस फाइल को डेस्कटॉप पे करो, तो आपने क्या करना होगा, सेव फाइल जहां भी आपने ओपन कर ली और आप उसको सेव एज पे आओ और डेस्कटॉप पे क्लिक किया, आपको बोला जाए कि कहीं और करनी है, कुछ भी नाम आप डालो जैसा आपको लगे, नीचे भी फाइल टाइप बदल सकते हो आप पीएनजी जेपीजी और सेव कर दो। अब देखना मिनिमाइज करके मैं दिखाता हूँ, 45 स्क्रीन पे डेस्कटॉप पे आ गई है। तो सेव एज, अपनी किसी सेव फाइल को आप ओपन करके उसका फाइल टाइप बदल सकते हो, आप उसको किसी दूसरी जगह पे सेव कर सकते हो। और यहाँ पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे, और जितनी बार आप नेम बदलते रहोगे एक से ज्यादा बार फाइल सेव होती रहेंगी, मतलब डुप्लीकेट कह लो या ये कह लो एक से ज्यादा फाइल सेव करने के लिए।
नेक्स्ट जो फोर्थ यूज मैं आपको बताने वाला हूं वो क्या होता है, वो यूज ये होता है कि सपोज करो ये मेरी फाइल 45 नाम की डेस्कटॉप पे सेव और मुझे ये बनानी है, लेकिन ये किसी और की है। सपोज करो ये किसी और की फाइल है, मुझे ये सारी ड्राइंग बनानी है, लेकिन उसकी भी नहीं खराब करनी मैंने, और मैंने अपना भी डाटा ऐड करना है। तो मैंने क्या किया, मैंने ये फाइल ले ली, ठीक है, मैंने इसमें एडिटिंग शुरू कर दी, मैंने इसमें और ज़्यादा डाटा बना दिया, मैंने ये बना लिया, ये बना लिया, मैंने इसमें मैटर चेंज कर दिया कुछ इस तरीके से, कुछ डाल दिया मैंने, ऐसे कर लिया सपोज कीजिएगा मैंने। तो, तो आप इस फाइल को सेव एज करें, सेव एज करें और जहां पे भी करनी है आपको कि मुझे भी डेस्कटॉप पे करनी है, 45 था नेम इसका, मैंने 50 डाला अपने का, याद रहे उसका 45 था, मैंने सेव कर दिया। चलिए मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ। देखिए 45 वाली फाइल राइट साइड क्लिक करो, या तो आप इसको ओपन करके देख सकते हो यहाँ से। अब देखिए, या फिर आप प्रोग्राम में से खोल सकते हो, या फिर आप राइट साइड क्लिक करके आपकी प्रीव्यू करना है, या किसी और प्रोग्राम में आप इसको ओपन करना चाहते हो, paint प्रोग्राम में खोलो, जैसे आपकी मर्जी है, प्रीव्यू कर लो, ये एज इट इज है आपकी। यहाँ से मैं ओपन करके दिखा देता हूँ 50 वाली, इसमें मैटर चेंज है। तो सेव एज क्या करता है, किसी भी सेव फाइल को अगर आप किसी दूसरी जगह सेव करना चाहते हो या किसी दूसरे फॉर्मेट में फाइल टाइप में बदल के सेव करना चाहते हो, या एक ही जगह पे दूसरे नाम से सेव करना चाहते हो, बार बार सेव करना चाहते हो, अलग अलग नामों से एक से ज्यादा फाइल बनाना चाहते हो, या फिर किसी सेव फाइल को खोल के आप उसमें चेंजिंग करते हो, तो आप सेव एज कर दोगे चेंज करके नाम डाल के, तो जो पहले वाली किसी की फाइल खोली उसमें चेंजिंग नहीं होगा। तो ऐसे चार स्टेप मैंने आपको बता दिए हैं और ये बेस्ट ऑप्शन है कि सेव और सेव एज में क्या डिफरेंट होता है। एक लास्ट क्वेश्चन और मैं आपसे कर लेता हूं कि कई ये आपसे पूछ ले कि किसी भी नई फाइल को सेव से सेव कर सकते हैं या सेव एज से, तो आप कह सकते हो अगर आप कोई भी नई फाइल आप बनाते हो, वैसे तो हम डेफिनेटली सेव से ही करते हैं, लेकिन आप उसको सेव एज से कर सकते हो, क्योंकि सेव एज हर बार नेम मांग लेती है, सेव एज हर बार नेम मांगता है, सेव एक बार नेम मांगेगी। और सेव का बेस्ट यूजर यही है ना कि हम कोई डाटा एंट्री कर रहे हैं और आज की जितना भी ऑफिस में वर्क हुआ है, एक फाइल मैंने बना ली, उस फाइल में मैं एंट्री चढ़ा रहा हूँ, कल आकर के कल का काम मैं उस फाइल में चढ़ाऊंगा, तो मैं उसको सेव करता रहूंगा, तो वो एक ही फाइल रहेगी हमारी। तो इसलिए हम सेव का यूज किसी भी फाइल को सेव करने के लिए करते हैं, उसी फाइल में डाटा हमारा जाता रहेगा। और अगर मैं सेव एज करता हूँ तो वो हर बार एक नई फाइल बनेगी। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा सेव एंड सेव एज का क्लियर यूज क्या होता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं प्रिंट पे। प्रिंट प्रीव्यू, जो मैंने फाइल बनाई है उसका प्रीव्यू देखने के लिए कि कैसे प्रिंट निकलेगा, कुछ इस तरीके से निकलेगा। अब इसी के अंदर पेज सेटिंग यहां से कर लेते हैं, वरना फाइल में जाकर के प्रिंट के अंदर पेज सेटअप यहां से भी हो जाता है और प्रिंट यहां से भी हो जाता है। तो मैंने प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक कर रखा है, हम यहीं से करेंगे ताकि साथ साथ दिखता रहे कि कैसे हमारी प्रीव्यू है और कैसे प्रिंट निकलेगा।
प्रीव्यू वो होता है जो हम प्रिंट निकालेंगे कि वो इस तरीके का नजर आएगा, ठीक है। जूम पे क्लिक करके जूम कर सकते हो, माइनस कर सकते हो। दो पेज बनते हैं हमारी ड्राइंग में तो वो दो पेज दिखा देता, ज़्यादा बड़ी ड्राइंग होती तो दो पेज हो गए, तीन हो गए, नेक्स्ट बैक करके देख सकते थे। तो चलिए पेज सेटअप पे आ जाइए। अब ये इंपॉर्टेंट कमांड है और ये हर एक प्रोग्राम में एज इट इज वर्क होती है, तो बिल्कुल अच्छे से आप इस चीज़ को समझ लीजिएगा। देखिए प्रीव्यू यहाँ पे भी नजर आ रहा है, एक फॉर्मेट है देखने के लिए, एक स्टेप बता रहा है हमें डेमो के तरीके से। तो सबसे पहले paper less, letter size A four paper. आपको ए फोर क्यों? जो आप फोटोकॉपी आपकी जो करते हो आप, मतलब प्रिंट आप निकालते हो, आपके पास कोई मशीन है उस पर लिखा होता है कि ए फोर पेपर मशीन है, आप उसमें चाहे आप उससे छोटा साइज भी आप डाल के प्रिंट कर सकते हो, लेकिन आपने जिस पेज पे प्रिंट करना है वो आपका ए फोर पेपर रहेगा। तो आपने क्या डालना है, ए फोर पेपर। सेकंड, आपने यहां जा करके अपने पेज को इसको प्रिंटर में पोर्ट्रेट में प्रिंट करना है या लैंडस्केप में करना है। मुझे अपनी ड्राइंग या अपना मैटर लंबाई में प्रिंट करना, तो आप पोर्ट्रेट पे क्लिक कर दें, ठीक है। मार्जिन इंच, आपका जो पेज सेटअप है वो इंच में है। ये इंच इसलिए यहाँ पे लिखा आया हुआ है क्योंकि आपका जो रूलर है वो इंच में था। अगर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में आएगा, पॉइंट में तो पॉइंट्स में आएगा। तो ये याद रखें, मार्जिन इंच, इंच में है तो लेफ्ट से, मार्जिन का मतलब होता है पेज के लेफ्ट में, राइट में, टॉप में, बॉटम में, चारों तरफ खाली जगह छोड़ने के लिए। आसान सी भाषा में समझ ले, पेज के चारों तरफ से खाली जगह छोड़ने के लिए। जब भी आप कोई प्रिंट करो तो पेज के चारों तरफ जगह छोड़ी जाती है ताकि प्रिंट उससे बाहर प्रिंट ना करे और पढ़ने में आसानी हो। और दूसरा, अगर स्टेपल या बाइंडिंग करे या पेज खराब हो जाए कॉर्नर से तो वो आपका मैटर उसके नीचे ना रहे। तो चलिए, पेज के लेफ्ट में कितना खाली स्पेस छोड़ना आपको, कि मुझे एक इंच छोड़ना है, तो आप वन टाइप करोगे तो देखिए एक इंच खाली जगह होगी, लेकिन नहीं, ज्यादा नहीं छोड़ते, 0.5 आप साइज सेंटीमीटर में आप डाल सकते हो। टॉप ऊपर से, बॉटम नीचे से और राइट राइट से। ओके, ये तो हुआ क्लियर। अब देखिए ये आपकी ड्राइंग है, ओके करके दिखाता हूं, लंबाई में पेज हो गया। अब आप ये कहोगे कि पेज लंबाई में निकालना है, चौड़ाई में निकालना है, मतलब मशीन में तो पेज वैसे ही रखा जाएगा, प्रिंटर में ऊपर रखा है या नीचे रखा है, सीधा ही रखा जाता है। प्रिंटर मशीन जब उसको प्रिंट करेगी तो जैसी आपने कमांड दी है, अगर आपने लैंडस्केप किया तो आपका मैटर प्रिंट तो सीधा ही होकर के निकलेगा, पेज तो सीधा ही निकलेगा, लेकिन उसको लैंडस्केप पढ़ना होगा आपने, मतलब उसको चौड़ाई में अंदर ही प्रिंट कर देगी वो, ये याद रखना है। पोर्ट्रेट लंबाई में प्रिंट करना है तो लंबाई में प्रिंट करें, लैंडस्केप चौड़ाई में प्रिंट करना है तो चौड़ाई में प्रिंट करें, वो चीज आपने यहां से नोट कर लेनी है। अगला क्या आता है, सेंटरिंग, सेंटर में ये एक तरीके से ड्राइंग है, जैसे नेट नजर आ रहा है, ये आपकी ड्राइंग है। दाएं से बाएं पेज बीच में हो तो आपकी ड्राइंग दाएं से बाएं बीच में आ जाएगी, ऊपर से नीचे बीच में हो तो ऊपर से नीचे पेज के बीच में आ जाएगी। तो ये आपने कर लेनी है कि मुझे पेज दाएं से बाएं करना है, बीच में ऊपर से नीचे, चाहे वो लैंडस्केप हो या पोर्ट्रेट हो, चाहे वो लैंडस्केप हो या पोर्ट्रेट पेज हो आपका। अब इधर आ जाइए नीचे, fit to one by one image. काफी ज्यादा बड़ा पेज होता है, आपकी इमेज ज्यादा बड़ी होती है, तो आप एक पेज पे एक इमेज, आपको कहें कि वन बाई टू।
तो देखो दो पेजों पे आ गए ऊपर से नीचे। और पेज सेटअप, अगर आपको इन दो बाई टू नहीं, टू बाई टू नहीं, टू बाई वन, मैं बैक कर लेता हूँ, two by one, two by one आ गई, तो दाएं से बाएं आ जाएगी। तो यहां से वन बाई वन, यहाँ पे दोनों पे एक और एक आपने डाल देना है कि एक पेज पे एक इमेज आपने एडजस्ट कर लेनी है। तो ये यहाँ पे आप कर ले, एडजस्ट टू ऑटोमेटिकली करना, लेकिन नहीं, आपने क्या करना है, सिर्फ वन बाई वन कर लें, अपना यहाँ से ओके कर लें तो वो एडजस्ट हो जाएगी आपके पूरे पेज पे। तो ये तो होती पेज की सेटिंग करने के लिए। प्रिंट यहाँ पे क्लिक कर लो या बाहर से जा करके, यहाँ से जा करके आप क्लिक कर लो, आपकी मर्जी है कि मैं प्रिंट निकालना है मुझे, तो प्रिंट पे हम क्लिक करेंगे। तो ये भी इंपॉर्टेंट कमांड है। ऊपर आती है प्रिंटर्स नेम्स। आपके पास आपके कंप्यूटर से, लैपटॉप से एक से ज्यादा प्रिंटर अटैच है, तो जिस भी प्रिंटर से आप प्रिंट करना चाहते हो उस पर क्लिक कर दें कि मुझे इस प्रिंटर से प्रिंटर निकालना है, इससे निकालना है। देन नंबर ऑफ कॉपी, कितनी कॉपियां निकालनी है, मैं चाहता हूं पांच कॉपी प्रिंट करनी है मैंने, एक पेज की पांच कॉपी, एक फाइल की, एक पेज की, एक पेज की पांच कॉपी। जैसे आपके पास दो पेज हो गए थे और आपने यहाँ पे पांच डाल दिया, तो एक पेज को पांच बार प्रिंट करेगा, दूसरे पेज को भी पांच बार प्रिंट करेगा। तो एक पेज की कितनी कॉपी आपने निकालनी है वो आप यहां से डालोगे, one page one of copies. Selection का मतलब सिलेक्ट किया गया डाटा आप प्रिंट करना चाहते हो, पेज दस पेज है, पहला कोमा, दूसरा कोमा, पांचवा। तो ये कमांड बेसिकली जो चलेगी वो आपकी अनदर प्रोग्रामों में यूज हो जाती है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी है, अनदर में हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ से आप प्रिंट करो तो ऑल सभी पेज प्रिंट करने हो, एक पेज की कितनी कॉपियां चाहिए, प्रिंटर मशीन को सिलेक्ट करें और प्रिंट पे क्लिक कर दे, तो आपका प्रिंट निकलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, चलिए मैं कैंसिल कर देता हूँ। अप्लाई करने का मीनिंग है, पहले पेज प्रिंट हो रहे हैं आपके दस पंद्रह हो गए हैं और रहते हैं अभी होने के लिए, और आप किसी दूसरे प्रोग्राम में जा करके या लगा लो उसमें भी अप्लाई मिल जाता है, या इसी में ms paint में ही आकर के किसी दूसरी फाइल में आकर के आप करते हो कि मुझे वो भी प्रिंट निकालने हैं, चार कॉपी उसकी निकल जाए, तो अप्लाई करके आप छोड़ दो, पहले उस पेज को प्रिंट करेगा जो पहले हैं, उसके बाद इनको भी वो प्रिंट कर देगा बाद में। तो बेसिकली आप सीधे प्रिंट पे भी क्लिक कर लें। नेक्स्ट आ जाते हैं हम यहाँ पे जा करके, तो प्रिंट वाली कमांड क्लियर हो गई है, प्रिंट करने के लिए, पेज की सेटिंग करने के लिए और प्रीव्यू देखने के लिए कि कैसा मैटर आपका निकलेगा। फ्रॉम स्कैनर ऑफ कैमराज, ये कमांड जब चलती है जब आपकी प्रिंटर मशीन अटैच होती है और स्कैन करने के लिए इस कमांड का यूज किया जाता है। मेल करने के लिए लैन कनेक्शन के साथ में आप इसको मेल कर सकते हो, लेकिन आज हम क्या करते हैं, अभी किसी भी फाइल को सेव करके अटैच कर लेते हैं, उसको ईमेल आईडी के अंदर हमारा जैसे जीमेल है उसमें हम अटैच करके हम डाल लेते हैं। तो ये बैकग्राउंड्स हम यहाँ से लगाने वाले हैं सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड्स में। तो बैकग्राउंड में पहले आप फाइल को करें सेव, जैसे मेरी फाइल सेव है तो इधर आपने आना है और फिल पे क्लिक करोगे। जैसे आप फिल पे क्लिक करोगे तो आपकी जो ड्राइंग है वो डेस्कटॉप पे बैकग्राउंड स्क्रीन पे फिल हो जाएगी। चाहे उसका साइज छोटा हो सकता है, उसका साइज छोटा होता तब भी वो फुल स्क्रीन पे फिल हो जाती है।
सेकंड कमांड क्या है? सेकंड है टाइल। टाइल होती है एक से ज़्यादा बार। अब आपको अगर टाइल लगाई सेम दिख रही है, नहीं देखो एक से ज़्यादा बार नीचे आई हुई है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसके लिए मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। मैंने इतना सा कर लिया और मैंने इसको क्रॉप्स कर दिया, इतना सा पेज रहेगा। अब देखना मैं इस पर कुछ नेम टाइप करने वाला हूँ, मैंने GSS लिख दिया। मैं फाइल को कर देता हूँ सेव। सेव किया, यहाँ आए और टाइल्स किया। टाइल्स में एक से ज्यादा बार रिपीट रिपीट अगेंस्ट, क्योंकि उस पर लिखा गया है पहले से ही कि इस कमांड का जो यूज होता है उसकी डिस्क्रिप्शन और टिप्स साथ में मिल जाते हैं हमें। तो नेक्स्ट आ जाते हैं सेंटर पे। सेंटर मतलब एक पे, बिल्कुल बीच में, सेंटर में एक बार ही लगेगी, वो स्क्रीन पे लग जाएगी। अब नेक्स्ट आ जाते हैं प्रॉपर्टीज पे। देखिए प्रॉपर्टीज का क्या यूज होता है, जो आपकी फाइल है ना उसकी प्रॉपर्टी डिटेल यहीं से सेट कर सकते हो आप। पहले तो जो आपका ये रूलर है और जो पेज सेटिंग मैंने बताई थी इंच में जो आप मार्जिन कर रहे थे चारों तरफ, ये वही चीज है। इंच में, सेंटीमीटर में या पिक्सल में करना है। अगर आप सेंटीमीटर में करोगे तो आपका जो रूलर है वो सेंटीमीटर में हो जाएगा। ओके, और जो आपकी पेज सेटिंग आप कर रहे थे यहाँ पे जाकर के देखो यहाँ पे भी बदल गई है, जो मैं आपको बता रहा था बिल्कुल वही चीज है। प्रॉपर्टीज में आए इंच या सेंटीमीटर में यूनिट्स करने के लिए। दूसरा आपका पेज जितना खुला हुआ है वो, और आप अपनी तरफ से और ज्यादा खोलना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो कि मुझे इतना नहीं इतना खोलना है। सपोज करो चौड़ाई में मुझे ये पेज 24 तक का खोलना है, लेकिन अभी तो इंच में हो गया है, अभी तो ये इंच में हो गया है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले प्रॉपर्टीज पे जाता हूँ, इंच में जाता हूँ, ओके करता हूँ, इंच में आ गया है। यहाँ जाएंगे प्रॉपर्टी पे जाएंगे और मुझे खोलना है 10 तक का, तो मैंने 10 का साइज डाला और ऊपर से नीचे 5 इंचेस का करना है, तो मैंने 5 का डाला और मैं यहाँ पे ओके कर लेता हूँ। ये देखिएगा इतना साइज हो गया हमारा, तो वो आप वहां से खोल सकते हो। सेकंड ये यूज होता है इसमें हमारा पिक्सल में बदलना हो पूरे पेज को तो पिक्सल में आप बदल सकते हो, ठीक है। ब्लैक एंड व्हाइट का मीनिंग होता है कि आपका जो मैटर है वो सारा ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा, अंडू करने से वापस नहीं आएगा क्योंकि एक सेटिंग है। तो क्या करें, वापस कलर पे क्लिक करें, ओके करें, अब अंडू करें, इससे कलर तो आ गया वापस, अब अंडू करें, इससे क्या होगा, अब वर्क जो हमारा हुआ था वो अंडू होकर के शो हो जाएगा, वरना सेटिंग तो अंडू से नहीं आती है। अब ये प्रॉपर्टी जो है वो हमारी कंप्लीट हो गई है और नेक्स्ट फाइल में जाकर के अबाउट पेंट्स ये बता रहा है विंडो 10 पे हम काम कर रहे हैं और सॉफ्टवेयर वर्जन ये है। तो एक डिटेल्स रहती है हमारी एग्जिट से प्रोग्राम बंद करने के लिए, जैसे आप यहाँ से बंद करते हो वो बंद हो जाएगा। रिसेंट लास्ट टाइम यूज की गई फाइल जो भी हमने अभी तक बनाई है वो सारी इसमें शो करा देता है। लास्ट टाइम अगर आप कोई नई फाइल बना के सेव करते तो फर्स्ट नंबर पे आ जाएगी। तो लास्ट टाइम यूजेज फाइल यहाँ पे शो होते हैं जो आप सीधे क्लिक करके खोल भी सकते हो, सीधे क्लिक करके खोल भी सकते हो। तो हमारा पेंट्स प्रोग्राम कंप्लीट हो गया, लेकिन इस पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बता दूं आपको। देखिए यहाँ से ये होता है मिनिमाइज करने के लिए, आपका प्रोग्राम बंद ना होकर के यहाँ पे नीचे आ जाएगा। इसके लिए मैं एक बार राइट साइड क्लिक करके यहाँ पे पर्सनलाइज पे जा करके और ये जो हमारी विंडोज़ की जो थीम्स होती है, आपकी जो विंडो थीम होती है, मैं वो उसको बदल देता हूँ। तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर लेता हूँ, जो हमारी विंडोज़ थीम है वो लग जाएगी और मैं क्लोज कर देता हूँ। तो यहाँ से कुछ इस तरीके से आई। पर्सनलाइज पे हम वापस जाएंगे और अगर वो प्रॉपर तरीके से फिट नहीं हो रही है, ये सेंटर वाली पोजीशन आपने दी है ना, तो आपने इसको क्या करना है, फिट पे क्लिक करना है। फिट पे कुछ इस तरीके से नजर आएगी। और अगर आप कहोगे कि फिल होकर के आए तो फिल में कुछ ऐसे आएगी, तो आपने कर दिया अभी फिट होकर के आए तो फिट होकर के आएगी। तो चलिए मैं क्लोज कर देता हूँ, फिट होकर के आपकी स्क्रीन पे ऐड हो गया। अब देखिए आपकी ये जो फाइल है, यहाँ पे सपोज कीजिए ये प्रोग्राम्स हमारा हो गया है, यहाँ पे डिटेल है, आपने ये जो फाइल बना रखी है यहाँ पे ये वाली, और मैं मिनिमाइज कर देता हूँ तो ये बंद नहीं होती है, नीचे टास्क बार पे आ जाती है, सबसे नीचे विंडो टास्क बार पे। मैं वापस क्लिक करता हूँ तो खुल जाती है। यह है रिस्टोर डाउन, इसका साइज छोटा हो जाएगा, इसको आप और भी छोटा करना चाहो कॉर्नर से उसको पकड़ करके या यहाँ से दाएं बाएं से ऊपर नीचे से आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। तो ये भी आपका यहाँ से एडजस्ट हो जाता है। अगर मैं इसको एडजस्ट करता हूँ दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे, आपको कैसे एडजस्ट करना है वो आप यहाँ से डाल सकते हो, ठीक है। फिर मैं मैक्सिमाइज कर लेता हूँ, बड़ा हो जाएगा। यहाँ से प्रोग्राम आपका क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। यहाँ से आपका प्रोग्राम बंद हो जाएगा। देखो क्लोज हो गया। ये पूछ रहा है सेव करना, don't save, मुझे सेव नहीं करना है। Windows plus R button, then MS Paint and enterprise. अब यही चीज मैं आपको शॉर्टली करके दिखाने वाला हूँ। शॉर्ट कैसे, कीबोर्ड से। तो आपने अगर प्रोग्राम को छोटा करना है या किसी भी प्रोग्राम को, ms paint है, नोटपैड है, वर्डपैड है, कोई भी प्रोग्राम हो सकता है आपका, अल्ट के साथ स्पेस बटन देना है। कीबोर्ड में ए एल टी अल्ट दबाए रखना है और स्पेस जो होता है ना, अल्ट से आगे ही स्पेस बटन दबाना है आपने, तो ये कमांड जो आपकी इस तरीके से शो हो जाएगी। डायरेक्शन की, कीबोर्ड में डायरेक्शन की यूज करें, डाउन में, अप में, तो रिस्टोर मतलब अप में ले गया मैं, रिस्टोर पे आके एंटर प्रेस करना है, छोटा साइज होगा। देखिए छोटा साइज हो गया ना। अब इसका साइज और भी कम करना हो तो क्या करेंगे हम, या फिर मैं इसको मैक्सिमाइज करूं पहले, अल्ट एंड स्पेस, सबसे नीचे आओ, maximise, enter press, alt and space, restore down, alt and space, size, size पे आओ, एंटर कर दो। एंटर करते ही ना डायरेक्शन की यूज करो, राइट में की तो बढ़ रहा है, लेफ्ट में की तो कम हो रहा है। आप देख लेना आपके लेफ्ट या राइट के हिसाब से कर्सर पे डिपेंड करता है, दाएं बाएं आप करके देखिए, इतना सा रखना है, एंटर कर दो, एक्टिवेट हो गया। अल्ट एंड स्पेस, ये तो हो गया साइज, मूव छोटा रखना है, रिस्टोर ही रखना है, जब मूव हो पाएगा। मूव एंटर करें, डायरेक्शन की दबाएं, मतलब डायरेक्शन की क्या होती है, एरो ऊपर नीचे दाएं बाएं लेफ्ट राइट वाले एरो, ऐसे करना है, इस तरीके से करना है, जहां रखना है रखो, एंटर कर दो, फिर एक्टिवेट होगा। अल्ट एंड स्पेस, ठीक है, तो मैक्सिमाइज बड़ा हो जाएगा। तो ये सारे हुए। अब मिनिमाइज, अगर मैं इस प्रोग्राम को ऐसे मिनिमाइज करता हूं ना, फिर वापस क्लिक करके खोल लेता हूं, तो मिनिमाइज करने के लिए क्या होता है, alt and space then minimise, मिनिमाइज हो गया। अब आप ये कहोगे कि मैक्सिमाइज वापस खोलना हो तो अल्ट एंड स्पेस नहीं, अल्ट स्पेस से काम नहीं करता, तो क्या करता है, अल्ट के साथ tab button, T A B tab, caps lock से ऊपर अल्ट दबा दो और टैब बटन दबा दो, टैब दबाते ही खुल जाएगा। और अगर आपके पास एक से ज्यादा प्रोग्राम खुले हुए हैं ना, अल्ट के साथ टैब बटन दबा के टैब को तो छोड़ देना है और अल्ट को रखना है। इससे क्या होगा, साइड में जितने प्रोग्राम है नजर आएंगे और डायरेक्शन की लेफ्ट राइट उस पर ले जा करके छोड़ देनी, तब वो खुल जाएंगे। जिस भी प्रोग्राम को खोलना हो तो आप उस चीज को यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे आप शॉर्ट की का भी यूज कर सकते हो, किसी भी प्रोग्राम के लिए यूज कर सकते हो आप इसका। और दूसरा, अल्ट के साथ F4, अल्ट के साथ F4 करने से भी प्रोग्राम क्लोज होता है। पर इसने क्या मांगा, ये कह रहा है कि सेव करना है। अगर आप एक बार पेंसिल से क्लिक भी कर देते हो तो वो वर्क हो जाता है फाइल में। तो पूछ रहा है सेव करना है, नहीं डोंट सेव, मुझे सेव नहीं करना है फाइल को। तो अल्ट F4 से आप उसको क्लोज कर सकते हो। चलिए, जैसे मैं कोई अभी प्रोग्राम खोल लेता हूँ और एक इंपॉर्टेंट कमांड में बताने वाला हूँ वर्क। अक्सर आप अगर आप नेट पे काम कर रहे हो, कोई भी फॉर्म वगैरह भरते हो, ऑनलाइन फॉर्म निकलते हैं, जॉब्स के लिए निकलते हैं, और उनमें काफ़ी सारे कॉलम्स में जैसे आ जाता है ना कि आप अपने सिग्नेचर अपलोड करो, आप अपने फोटो अपलोड करो, इमेज अपलोड करो, या फिर मार्कशीट की कॉपी वगैरह होती है, और भी कोई डाटा हो सकता है, किसी और साइट पे भी हो सकता है, जरूरी नहीं है आप फॉर्म फिलअप करते वक्त ही आप अप्लाई करोगे उस चीज को। तो ऐसे में अगर आप कोई काम कर रहे हो और आपको किसी इमेज का साइज कम करना पड़ गया तो आप कैसे करोगे? बिल्कुल करेक्ट करना हो, पिक्सल में आ गया भाई इतने बाई इतने पिक्सल की इमेज हो जानी चाहिए। अब या तो फोटोशॉप का हम यूज करते हैं, लेकिन ये काफी बड़ा सॉफ्टवेयर हो जाता है। हम क्या करेंगे, हम उसको ms paint में भी कर सकते हैं, बहुत ही इजी सा स्टेप है। देखो कैसे। अब देखो मैं एक फोटो आपको लेके दिखाता हूं। सपोज करो मेरे पास यहाँ पे जा करके एक फोटो है, तो वो हमारा कहाँ पे था, पिक्चर में था। पिक्चर में सपोज करो यही फोटो है, मैं इसकी कॉपी करके राइट साइड कॉपी, मैं इसको बंद करता हूं और मैं स्क्रीन पे ले आता हूं, right side click and paste. अपने पास ये फोटो हो गया एक, यहाँ पे ले आता हूं मैं। राइट साइड क्लिक करो, राइट साइड मैंने क्लिक किया, प्रॉपर्टी पे सबसे नीचे आ जाओ, प्रॉपर्टी पे क्लिक किया, इसकी डिटेल बताने वाला हूं मैं आपको। साइज तो हो गया सिक्सटी के बी का, नीचे वाला साइज ऑन डिस्क। डिटेल पे आ जाओ, डिटेल पे आप आते हो ना ऊपर, नीचे उतारता हूं मैं थोड़ा सा, यहाँ पे देखिएगा ये जो इसका साइज है ना विड्थ में 600 पिक्सल का है और हाइट में 600 पिक्सल का है, मतलब 600 बाई 600 पिक्सल का साइज है। और हमसे पूछा जाता है, मांगा जाता है कि भाई आप इसको 150 बाई 80 पिक्सल का करो, 200 बाई 100 पिक्सल का करो, कुछ भी मांग ले, कोई भी रिक्वायर होगी, याद रखना इसका कितना है। तो अभी हम इसको सीधे ms paint प्रोग्राम में खोल लेंगे। तो मैं पेस्ट फ्रॉम करता हूं और मैं डेस्कटॉप से उस फोटो को लेता हूं ओपन करता हूँ, यहाँ पे ऐसे आ गया, आपने कुछ नहीं करना, बस ऐसे आ गया, इतना से याद रखना है। इस फोटो को पहली बात तो ये साइड वाला जो खाली एरिया ना, जो खाली एरिया है आप उसको एडजस्ट करो। अब आप कहोगे कि ऐसा करने की क्या जरूरत थी, पेस्ट फ्रॉम क्यों करो, न्यू पेज, न्यू पेज लेना है, नहीं, आप फाइल को ओपन कर लो, ये बेस्ट रहेगा, वो थोड़ा डिफिकल्ट होता। अपने फाइल को ओपन करो, आ गया, ये क्लोज हो गया एरिया, बस आपने ओपन कर लेना है इसको और सेव एज कर लेंगे हम। अब क्या करना है, रीसाइज पे जाना है। जैसे आप रीसाइज पे जाओगे, आप जैसे ही रीसाइज पे जाओगे इसका जो साइज है वो कम हो जाएगा आपका। तो रीसाइज पे जाना है, पिक्सल पे करना है क्लिक और लॉक को हटाना है। मेंटेन करने से क्या होता है, अलग अलग रखेंगे। तो 600 बाई 600 पिक्सल दिखा दिया ना इसने। मैं कहता हूँ भाई इसका साइज 150 बाई और 90, 90 पिक्सल होना चाहिए। जो भी रिक्वायर आपसे मांगी जाती है 150 बाई इतने का पिक्सल, पिक्सल ओके कर दो, देखो इतना साइज हो गया। अब इसको क्या करना है, सेव एज करो। वो ये भी मांग लेते हैं कि फाइल आपकी जेपीजी होनी चाहिए, पीएनजी होनी चाहिए। आपको पीएनजी होनी चाहिए, पीएनजी या बिटमैप मांग रखे, दोनों में से कोई भी कर लो। आपको पीएनजी कर लेते हैं, ठीक है। डेस्कटॉप पे कर लेते हैं, नाम डाल दूं मैं, जीएसएस वन मैंने डाल दिया, सेव कर दिया, बंद कर दूं, बंद कर दिया। देखना राइट साइड क्लिक करें, प्रॉपर्टी पे आए, प्रॉपर्टी पे आए, चालीस के बी का साइज भी ठीक हो गया है। डिटेल पे आना, डेढ़ सौ बाई नब्बे पिक्सल, ये देखो डिटेल्स में डेढ़ सौ बाई नब्बे पिक्सल की जो हमारी फाइल हो गई है। तो ऐसे में आप अपनी फाइल का पिक्सल भी, जब पिक्सल कम होगा तो साइज भी डेफिनेटली कम हो जाएगा हमारा। तो आप इस तरीके से आप अपनी इमेज का साइज कंप्रेस कर सकते हो, कम कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। तो हमारा जो पेंट्स प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो जाता है और जो सारी डिटेल्स हैं वो बिल्कुल अच्छे से मैंने आपको बताई हैं, एक एक कमांड्स की जो डिटेल्स हैं वो मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।